हमें अगले हपते तक मंदिर की साफसफाइद करने होगी जी पूजारी जी नमस्ते जी नमस्ते हैं हम लोग शहर से आएं मंदिर में दर्शन करने के लिए हैं यहां सारी मनते पूरी होती हैं हम बहुत दूर से आए है एक बड़ा हार और मुगुट चाहिए जीव जारे जी जल्दी जल्दी सब को गया जल्दी करो कि अरे आराम से निकालो अधर आवाब नहीं करेंगा लुट लो कि अर Evangel één जल्दी है जल्दी ज qualidade के कमेंगा रहते पीजिए है? जळे रहा रहा रहाँ रहा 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 हूर और में धर रहा रे रहा मैं तुम मैं तra उन्सदडने इच एंस और आफ आप ईंस कर दो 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 यह स्वाइ बिए प्षुद्धू ठाई! हाई! येलो! हाई! हाई! पूड़ जहीति नुद्ध के नहीं! की दूड़ए, रोगातों! पर कोई खाना चोरी करता है तो अपनी भूक मिटाने के लिए पर तुम्हें माफ कैसे करूँ तुम्हारी वजए से तो मंदिर में बैठा भगवान भी सुरक्षित नहीं है लेकिन मैं कानून की रक्षा करने वाला आज उनका इंसाफ करूँ का मैं वो हूँ जिसका नाम सुन तुझे बड़ा मज़ा आता है लोगों को परेशान करने में उनके पैसे चुराने में उन्हें मारने में खुद की बच्चतिया तो कैसा लगड़ा वंदू की नली जब सिर्फे तानूंगा नो तो चड़ी पीली और गीली हो जागी मुझे छड़ दो कांचा चीना हमारी जेल तोड़कर भाग गया है वह पथरों के पहाड में जाकर छुपा है अगया है श्रुटा वे श्रुटा रुटा नहीं चर्णा मैंने सिखा नहीं मैं असलतार मजुंदार अब मेरे अंदर की आग जक चुकी है अब मेरा प्रमोशन कोई नहीं रोग च़़ता सहाब आपको बोल है था न कि वहाँ पर मल चाहिए इतना बोल बच्चंदिया कम से कम यह कहते कि पत्थरों में बॉम है समझा रहा था लेकिन आप तो लंबी फेक रहे थे तो तो मैं अपनी पबलिसिटी कर रहा था सर जी हमसे गलती से मिस्टेक हो गई सर कांचा चीना जेल के टॉलेट में लॉक हो गया था वह भागा नहीं हो यह मेरे मरने के बाद बताता तारी सर गलती हो गई अंग्रेस चले गए सौरी छोड़ गए रे अरे सर आपका सिर्फ जूता ही तो फटा है फटा हुआ जूता तो फिर भी सिर जाएगा लेकिन अब इसको कौन सी एगा बाभी ने नाक्ता कराया कि लिए उसी वारी बाभी कैसे हो मजुम्दा कल जैसा ही तुम टॉलेट जाने के भी लायक नहीं रहे पेपर में आया क्या अरुपी के नीचे दिमाग दिया उसका इस्तमाल करो इना अकल की बहादुरी बेख्रफी है जब इमें अकल दोडाता हूं दिमाग का लूज मोशन हो जाता है नमस्ते इनका कर बाभी ने लेफ को लाया लेफ्ट वाले ने राइट को लिश में हम फच गये सर इस आदमी न इसी की बीवी को छेड़ेगा तो मारी खाएगा ना मैंने मारा है तो मुझ पर केस करेगा नहीं सर तेरी इस कंप्लेन की वज़े से तेरी एफ आयर लिखनी होगी तुझे जीप में बिठाकर कोट ले जाकर वापस भी लाना हूं मेरे डीजल का खर्चा गवर्मेंट का पै करेंगे तो फिर यहां का चीफ इंस्पेक्टर हूं लेकिन इसी गाउं मैं पला बढ़ा हूं के सभी के साथ मेरा कोई नहीं रिष्टा है समझ गया लेकिन अगर हम एक भी कंप्लेंट नहीं लिखेंगे तो गवर्मेंट को लगेगा कि हम कामचोर हो गये हैं आपका पगार बंद मेरा पगार बंद पुलिस टेशन शट डाउन अरे यहीं तो मैं चाहता हूं सर खाने के वांदे हो जाएंगे कुछ नहीं होगा मैं तो अपनी चोटी सी दुकान खोलना चाहता था वो तो बाओ जी की वज़े से पुलीस फोस जॉइन कर ली अगर पुलीस टेशन बं पुलीस टाइम के बीच में बॉल से नहीं खेलना चाहिए हमारा कोई ड्यूटी टाइम नहीं होता रात को दो बज़े भी काम करना पड़ता है दिवाली या नूइयर हमारे लिए सब एक जैसा है हमें कोई चुटी नहीं मिलती है पंडर लोग नहीं सार तो जब्भी मौका मिले खेलते कूते रहो तुम भी खेलो अब मैदान में सिंहम आ गया है अब चाहिए अरे सिंहम टोने टीम्स का स्कोर सेम है हमें पांच मिनिट में कैसे भी करके एक गोल मारना पड़ेगा विकर मत कर पांच मिनिट में पांच मार लेंगे गोली से भी तेज भागया है जिसकी आखे चील जैसी यहां इसके सब दिवाने नाचे और बजाय ताली है टारो किसी में भी नहीं है वा दम रोक सके सिंहं के बदे का दम अब जारे से बाथ यह दो नो ऐसे क्यों देख रहे ही हैं जल्दी है यह आमेश फरस क्यों आती हो इसमें बुरा क्यों मान रही हो सेकंड तो आई हो ये पिचारे तो थर्ड फोर्द आये हैं चलो यहां से आविया मैंना, प्रिया मैंना शालूप, नहीं, आमिद, सल्वान मैं ताना लीवर हाँ जाती हो, मजाग करे थे डैडी लगेज में आ रहे हैं? डैडी लगेज लेकर आ रहे हैं नमस्ति जी कैसे हो? अरे हेलो रोशन जी, कैसे हाँ? I'm good, how are you? मैं ठीकू पर आपका यहां कैसे आना हो? बच्चे दादा दादी के साथ वक्त बिताना चाते थे, तो मैं उन्हें यहां ले आया अरे, पुलिस टेशन में मेरे बिना पत्ता तक नहीं हिलता है चलो, भुके को खाना दो तुम जल्दी आज ही अपने एकाउंट्स खत्म कर दो, कल हमें सीटी ओ आफिसर से मिल ले जाना है ना मुझे रिश्वत लेने देता है, रिश्वत के वगएर घर चलता है क्या मा मेरे बेटे के बारे में उल्टा कहा, तो कॉफी में जहर डाल दूगी हां तुम जानते अभी तक तुभरे प्रमोशन क्यों नहीं हुआ दुकान में फोन करों और सामान के बारे में बुछो हलो, सामान आया क्या, अ, कब का आ अ गया किया, उससे पुछो कब आया था किटनी बोरियां आये जाख्या, कॉन सा साभून, कितने पैसे लिट रह कितने लोग ठक धई, एक ही बार में हर चीज पुछवाओ ना दिदी खाना ला रही हूं सोनो सिंगम जी बाओ जी ज़र दुकान पर फोन करो और पूछो सामान आया के दें जी बाओ जी बेटा बैट की बात करो ना हाँ ठीक है बाओ जी 3.30 बजे लौरी आ गई थी सब मिला के 48 बोरिया है पांच चावल की उरदाल की चार गेहू की बाइस धनिया दो मिर्ची दो और नमक की पांच जितना सामान चाहिए था आ गया है उन्होंने कहा है अब हिसाब करने के लिए शाम कोन की दुकान पर ही चल मजुंदर जी सर उस कमरे में जो मुझ्रिम है उसे बाहर निकलो कोट ले जाना यह पहला इंस्पेक्टर है जिसने अपने घर को ही जेल बना दिया है जल चल बाहरा आ एसी में बहुत आराम कर लिया वक्त आया है कोट जाने का चल सुनो इसे खाना किला कर ही भेज़ बटन कि निगरानी में चलता हूं बाहुजी वुगली वुगली वूश मार हुए एक बस इदर ही रोक देना इन सब को कोट में ले जाना है मजुंदर मैंने पब्लिक क्रोसेटर से बख कर लिए मैं जीप में आगे निकलता हूं तुम कैजियों के साथ बस में आ जाना यह सार यह से क्या घुर रहा है रावडी आखे निकालके कोट आखे रूंगा अब तो मेरा प्रोमोशन पक्का हां अरे बस रोक ना एक नमबर आये मुझे दो नमबर आएगी तो भी बस नहीं रोकेगी जो भी करना यहीं पेकार यह बात है अरे अपने साथ को बढ़ा के लिए जा रहा है अरे साथ को छोड़ दे है चल बढ़ा दर जला है जो थोड़ी बहुत बच्ची है बचा लो वरना कलके वांदे हो जाएंगे अरे आजा मेरी कोदी में बच्चा चल देखो कानून को हाथ में लेना गलत है तुमने तो गोग में ले लिया वाई पर उसका नहीं तो मुझे लाठी चार्ज करना पड़ेगा अरे सर आप केसे लेटक गए तेरे बगल से पहले इतनी बदबु आ रहे थी सर उड़ी बारों हम लोग कैच कर लेंगे बगल की बास तो ठीक है आप गैस में चोड़ना वरना सलाइन चड़ाना पड़ेगा में गाना साब पुलीस वेला होके भी आपको भगा के लाएंगा अजुंदार साब ये लो चाबी आपने क्या हाल पनाना पहले तो पैंट खाली फटी थी अब गीली भी हो गए उड़ा डिपार्टमेंट से बात करके कार ले लो पेट्रोल के पैसे तू देगा अब करतों था, devil करें शेर आगया सिंगन की आंड़ा में शेर? करा जुकत है बीना ढटन के क्यॉँ जाब रहे हा ओ तक क्यों बै Wash केले प्रमेंटं готов मैं द्रयानु मानु ग्रानु गुनु सागर लगता है मेरी निकल गई है तो पेरवाला शीर? हे मैरुप साले शेथ तुर्ण तुर्ण ने और यहा है मता पाने तु कौनसे जंगल से आया शेथ को पीछे से जपिए सिंगम के गाउंवालों को डराता है तिरूंको फिमेल शेर कौन जी सरकस से आई हो आदी रात को इंक कपड़ों में क्या करें मैं तो बस गाउं कौन सा है यही मेरा गाउं है मैं गंगाराम की पोती हूँ पागल हो गई हो पुरा गाउं तुम्हारी वज़े से डर के भाग रहा है मैं तो बस अपनी बेहन को डराना चाहती थी लेकिन सब गाउं अकल से पैदाल हो क्या गाउंवालों ने मिलकर तुम पर हमला कर दिया होता तो कोई काउट देता तो और मैंने तुम्हें बंदूग से शूट किया होता तो उल्लू की पठी जाओ अपने घर जाओ ये शेर का कॉस्ट्यूम कौन होता रहेगा तुम इतनी उदास क्यों हों पुल्लू की पठी कहा उसने मुझे उसने मेरे गाल पे चाटा मारा मैं उसके दोनों गालों पे चाटे मारूँगी पुलिस वाला है तो क्या हो गया मैं उसे बद्दा जरूर लूँगी अपनी प्रेम की भाशा से इंग में प्रेम जगाई है आप इसे जानते नहीं है एक बार हम गाड़ी से जा रहे थे तभी एक बाइक वाला वहां से आया और उसने इसे देखकर आख मारी फिर क्या हुआ फिर इसने उसका पीछा किया और सिगनल पे उसे चुक दिया पिचारे की हटी पस लिए खो गई फिर क्या दीदी ने उसे आख मारी और हिसाब बराबर यह आपने बहुत गलत किया आख मारने के लिए आपने उसे ठोकर मार दी वह कहा मिलेगा यह बता तल उसका गुरुवार है और गुरुवार को मंदर जाता है जैसे वह पूजा के लिए आखे बंद करेगा मैं उसे कसके चाटे मारंगी और फिर हम भाग जाएंगे दीदी, उसकी में लिए उसकी में लिए लिए शेरनी मातारानी के दर्शन के लिए लिए है समीज में इसमेटर साब, मंदर में पूजा करने आए हैं नहीं, तेरी लुंगी में बॉम रखने आगे नहीं ये कोईले की दुकान एक दिन मेरे आज से मार खाने वाला है काविया मेडम उसने अपनी आथी बन कर लिए दीदी, यही मोका है, चौका मार दो आम में आम में Excuse me, sir, मैंने क्या पाप किया है? या आप अपने आप से पूछिए इस खुब सुरत चेहरे पर मानने से पहले आपने सोचा ने? मैंने नहीं मारा आपने नहीं मारा, तो मुझे कैसे लगा? रशाद लो बेटा मैंने आज तक रिश्वत नहीं ली और नहीं किसी लड़की को शड़ा तो मुझे चाटा किसने मारा? उपर वाले ने मारा होगा मैंने नहीं मिला जै जै शीवेश अंकर नारियल सर आपको मेरे साथ प्रॉब्लम क्या है कभी चाथा कभी नारियल अरे वहां पोड रहे हैं गल्ती से उड़कर आगया होगा शेरनी यहां हां तो यहां में जैल में तो नहीं डालतेगा शुप शुप बहुत कल रात को मुझे नीन नहीं आ रही थी मेरा मतलब है तुम पर हाथ उठा कर मैंने अच्छा नहीं किया मुझे लगा तुम कोई चोर हो वैसे मैं कभी कि लड़कियों पर हाथ नहीं उठाता कल रात जो कुछ भी हुआ उसके लिए मैं तुम्हें sorry कहना चाहता हूं I'm really sorry अगर तुम अभी मुझसे नाराज हो तो तुम मुझे चाटा मार लो मैं नाराज नहीं होंगा फिट्टूस हो जाएगा अहां लेकिन गाल पर मत मारना और कहीं भी चलेगा handsome होना चहरा खराब हो जाएगा चलता हूं दीदी क्या कहा उसने डाट रहा था क्या प्रिया ये जैसा सोचा था वैसा नहीं है ये तो बहुत ही नेकदल इंसान है ये लीजे मैडम इस कत्थर से उसका संफोड़ दो पुलू के पठे इतने अच्छे इंसान को तुम मारने की बात कर रहे हो इसे अपने ही सिर पे मार उसने दो मीठी बाते क्या कर ली इसने तो पार्टी ही बदल दी हेलो भाई हम यहां पहुंच गे थे गेम खेल रहा है एक घंटे में गेम खत्म हो जाएगा हम उस पर नजर रखे हुए सुबोर ठागुर बोले भोलता हम आप कौन थारा बाप थारे बच्चे को किड्नाप करने वाला हूं और ज्यादा फड़ पड़ा मत अभी तख किड्नाप नहीं हुआ पर हो सके थारे पास दो घंटे का टाइम है एक खोके का बन दो बस कर दे जल्दी से जल्दी क्या एक खोका शांत हो जाओ मुझे मेरा बेटा चाहिए तेरा बेटा मर गया है जिन्दा है यह जाने के लिए फोन किया क्या अब यह गेम केल रहा है पर कभी भी गेम बच सकता है ने ने मेरे बेटे को कुछ मत परो मैं पैसे दे रहा हूँ शंकर सेट मुन्ना का फोन है के कह रहा है वो कह रहा है कि चिन्नई और हैदराबाद के बीच एक नई सिमेंट फैक्टरी बन रही है हर रोज वहां लाखों की डीलिंग होती है एई बोड़ो से के बाद में फोन लगा है मनने बार बार डिस्टम ना किया कर पर मेरे पास इतने पैसे नहीं है सिर्क पचास लाकी है भाव ताव करना बंकर है मनने फोन दे आपने बच्चे जिंदा देखने का सौक नहीं है सिंगनल भीग बांदे देखना चाहता है मनने बता है कि रेस्टार के आफिस के बार तुने पांच क्रोड के नकली स्टेंपे पर बेचे है चाहता तो बुरिस वालों को बता देता अपने बेटे के शकल वापस देखना चाहता है तो सीधे सीधे एक करोड़े करा जैसा वो कहते है करो यह आजकल के माबाब अपने बच्चों को प्यार ही नहीं करते ना माने अब बाटते साड़े को रेकाड़े को आया भाई तू के बात कर रहा था हम उनसे पैसा मांगेंगे नाम के बिड़ लड़ा रागवेंदर नाग लोगड़ा मिल गया निकल लो छोड़ो ठीक है बाई महारी जत की धज्यां उड़ा भी साड़ा बंदूग चलाएगा तू महारे दाय हाथ को भी नहीं बता कि महारा बाई आतके करता है जो तुम लोगों ने दुबारा पब्लिक में बंदूग चलाई तो महारे से बुरा कोई नहीं होगा एक-एक को काड़ के फिक दूँगा ये भाई-भाई कर रहा है तर ने कितनी माले बोड़ा की किड़ना इपकरने कि धमकी दी नहीं है किसी को मारना नहीं है अमीर लोग कमजोड दिलवाले होते हैं थमके से उन साड़ों का पे साब निकड़ जाता है अब समझाए ये लिजे सर जी मैंने आपके लिए अपने हाथों से मटन बिर्यानी बनाई है इतनी खातिरदारी किस खुशी में बिना प्रमोशन के एक ये कुर्सी पर आठ साल बिता लिया उसी खुशी में ये तो खुशी की बात है तुम्हें पुलीस टेशन में मिठाई वर्टी जाएगी सर इसलिए मैंने सोचा कि बकरा खरीदता हूं एक दो तीन देखने के बाद चौथा जाड़ावला पसंद आगया जिसका बोड़ी सलमान जैसा था वह आट किलो का था और पंदरा सु रू किने मेंटल हॉस्पिटल तोड़ी है पुलिस टेशन है आप खाई है इंस्पेक्टर साहां प्रिपोर्ट लिखो नहीं तो मैं यहीं ठेरा राव दूगा कोई ऐसे बाहर चिलाएगा तो खाना कैसे खाऊंगा बेचारों तकलीफ में होगा जा उसे अंदर बुलाओ मेरे मा बक्रों का केस यहीं हंडल करते हैं जो भी उसे खाएगा अगले पचासा तक उसका जुलाब बंधी नहीं होगा गबरानी की कोई बात नहीं है हमने आप तक यह बिर्यानी खाई नहीं है बिर्यानी बनाते समय दो चर प्लेट तो मैं खुदी सफाचट कर गया था मुझे जुलाब नहीं हुआ है मुझे बच्पन से ही तीन-चार बार जाड़ियों में जाने की आदत है अगर तुम्हें शाक है तो कर से तुम भी विरसाथ चलो जाड़ियों में नहीं मेरे ऐसे शौक नहीं है लेकि तु जब भी पॉट्टी करेगा यह पॉट्टी रहे हैं टकले हम तो बस इस पॉट्टी को चुराएंगे यह जाने के बाद भी मुझे पॉट्टी की खुजबू कहां से आ रही है मेरी चैड़ी में से सब्सक्राइब माई चीर दादी माँ क्या हुआ बेटी मेरी चेन नहीं मिल रही पहां रखे थे अरे बेटी एक चांदी की नहीं प्रेटिनुम की चेन थी और उस पर एक सॉलिटेर डाइमंड भी लगा था चार लाग का था चार लाग इतनी महंगी चेन तुम गले में पहन कर बोटती थी अरे नौकरों से कहो घर में कहीं चेन गिरी है ढूंदा उसे और पुलिस्ट्रिशन जाके रिपर्ट बिदर्श करवाव सिंगम के पास समझे के हैं हम पहुच गया है यह तुम्हारे साथ लड़कियां कौन है यह आत्माराम सुरुप जी की पोती है इने सिंगम से कुछ का आई हो यह क्या क्या रहो मैं तो कंप्लेन लिखाने आई हूं सुनो मा वह लड़की कितनी सुन्दर है ना सिंगम के उसके साथ जोड़ी बहुत अच्छी लगेगी क्या कहती हो तो चेन कैसे खो गई तुम्हारी पता नहीं आखरी बार कब देखी थी रात को खाने के वक द में देखते हैं तभी मैंने अपनी चेन देखी थी तुम्हें रात को नीन में चलने की आदत है आप ऐसे सवाल क्यों पूछ रहे है पुलीस होना तहकीकात करनी पड़ेगी ठीक है ओक रात को सोने से पहले तुमने क्या बहना था नाइटी तुम्हारी नाइटी शर्ट जै उसे शरब भी नहीं आ रही थी कौनजी नाइटी पहनती हो कैसे निकालती हो कहता है चेन हुक में फसी होगी ओर कॉंट लग रहा था हम खुद ही उसके पास कंप्लेन लेके गए ते वो तो बस अपना काम खर रहा था हां दीदी नाइटी में तो डेफिनेटली नहीं होगी मिल गए माई बाब फोन में है और नहीं तुझे एक और रिपोर्ट लिखानी है अब क्या हो गया है तुम्हें किसी ने मेरे बकरे की पॉट्टी चुरा ली रात को सोदेवक्ट जेब में ही थी यह वो कभी ने से अकले मेरी तरफ घुर की क्या देख रहे हो पहले इसका बकरा गया और फिर बकरे की पॉट्टी एक काम करो तुम अपने सेलरी से इसे पंदरा सो रुपए दे दो इससे जाने दो अब क्या प्रॉब्लम है मैं अपने बकरे की शादी करा के चार बचों की पुगिंग करके रखा था उसका हरचाना कौन देगा पताओ मुझे तेरा बकरा कहा क गुल खिलाएगा यह मुझे मत गिन हुआ चुप चाप पैसे लिए और निकल यहां से क्यों मेरा नुक्सान कर रहे हो और चार से चालीस बंते और उस चालीस से चार सो बंते दस लग का माल है पास में मांडव लिगत पास्बूक और अकाउं नबर दू ब्लैक मेल पुलीस तुमारा बक्रा कसाइवाड़े पर कटने ही वाला था वो लोग बस लेकर आते ही होंगे तु फिक्र मत करो घर जाओ मैं लेकर आता हूं तुमारे बक्रे को गो कैसे चुना लगाया एकदम पान वाले कितना सर आप तो एकदम माहिर है लोग ऐसे मुझे शानदार मजूमद तुमारा बक्रा जिसे हम ले आए हैं ले जाओ इसे पहले इस पेपर पर उठा लगा इसमें लिखा है तुम पुलिस टेशन आये थे कंप्लेंड लिखवाई तुम्हें अपना बक्रा मिल गया अगर तुमने जादा बोला तो यह जाबाज ऑफिसर तुमारी दिल्ली क्या बक्रा नहीं है क्या आ आगा है कैसे आना हुआ मैं कम्प्लेंड लिखाने आए थी मेरा सेल फोन चोरी हो गया सेल फोन चोरी नहीं पिछली बार की तरह हुक में अटक गया होगा कहां रखा था तुमने रात को मम्मी को गुड़नाइट कहने के लिए फोन किया था और उसके बाद सुबह मिला ही नहीं वैसे तुम्हें नीन में चलने की आदब तो नहीं है पर चीजे घुमाने की आदब जान बूज के थोड़ी कर रहे हैं तुम रात को किसके साथ सोती हो इसके साथ आप मेरे सामने ऐसे क्यों देख रहे हो आई है माई लेटिस एंड्रोइड तुम अपना फोन अक्सर कहां रखती हैं साइट टेबल पर रखती हूं तुम्हारा बेट खिड़की से कितनी दूर है ज्यादा दूर नहीं तुम्हारे रूम के खिड़की खुली थी एसी रूम है खिड़की तो बंदी होगी ना इतनी ठंड में भी तुम्हें गर्मी का में फोन कर दूंगी 100 डायल करो पोन पूली स्टेशन में लग जाएगा यह क्या आपको सिंगम का नंबर चाहिए जारेक लाइन के बीच में क्रॉस कनेक्शन क्यूं कर यह नंबर चाहिए वान जीरो जिरो यह नंबर तो सिंगम में भी धिया था उनके 100 का मतलब पॉन मेरे का मतलब बापू सौ रुप्या जादा है ये लो पचास नाइन एट फो डबल टू पचास में पांच नमबर मेरा नमबर चाहिए तुम्हारे लिए फ्री ओफ कॉस्ट मिस्स कॉल देना फोन मैं करूंगा पोलिस वाले मैं नहा कर बहार निकले तो मेरे जुमके गायब हो गए हुआ मेरे जुमके गायब हो गया हां तुम्हारी नाइटी श़र जैसे खुलती है या टी-शइट जैसे हुआ नहने से पहले क्या तुम अपने कपडे ऊपर से उतारती हो या सामने से उतारती हो घर जाके भी मान बहन से पूछ पूछ शिंगम सिन ने जब यही किया तो सामने वाली ने उनका फोन नंबर लिया और मुझे इस गाल पे एक चाटा मिला कोई खुब का सेलफ़ोन चुबा की कंप्लेंग करता है वो पुलीस वाला है पागल नहीं पागल वो नहीं पागल तो मैं हो गई हूँ तुम क्या कह रही हूँ मैंने अपना फ्own कन लिवर को दिया था चुपाने के लिए ऐसा क्यों जिस दिन सिंगहम ने ने मुझे शेनी के कपड़ों में पकड़ तो उसले सिंगहमें पाटिय पकड़ा तो फिर पैर भी पकड़ा था उसने मुझे अपनी पाहों में ले लिया था ऐसा लग रहा था कि कि मैं उसे कई जन्मों से जानती हूं दीदी और कोई नहीं मिला तुमें नमस्ते सर आप मैं जो इधर से गुजर रहा था आपकी बिल्डिंग देखी सुच बढ़ाने वाले को भी देख लूँ मुझे खुशी है कि आप हमें मिलने आए ताओ जी कौन से गाउं से हो यहीं का हो पर कई सालों से मैं यूएस में रहता हूं पर बच्चे चाहते हैं कि हमारा यहां पर भी एक घर हो परिवार बड़ा होने की वज़े से मैंने ये ग्राउंड ले ही यहां तो ग्राउंड से ए जान भी ले लेते हैं मुझसे पैसे लेने कोन आएगा आएगा के आ गया है ताओ मैं थारे से पैसे ले नहीं आया हूं यह जानम तो मुझसे कैसी बात ही कर रहे हो सुनता हूं कल पांच करोड़ों मारे पास भिजवात देना फिर तन्य कोई परेशान नहीं करेगा नहीं नहीं मैं पुलीस को बलाऊंगा तो मैं रेविडियू डिपार्टमेंट को बलाऊंगा इंकम टैस को फोन गुमाऊंगा ताओ थार ये जमीन 25 करोण की है इस मसीन मे रिकार्ड कर लिया हमने स्टान पेपर वे लिख्या ताओ कि तुने जमीन का 10 करोण दी है जो रेविडियू डिपार्टमेंट को मुला लिया तो बताए क्यों होगा हर न्यूज चैनल पर आ जाएगा कि अमरिका से आए तो बुड़े ने 15 करोण का खुटा लग किया है तो अब बुड़े ने मारो रेप कियो है अब बोल माई गॉड़ हुआ है पट्शी साल पहले तुम्हारी दादी के साथ फिल्म देखे आए तो रोमैंटिक आप डादी को बोलके ऐसा टेटर अपने गाउने क्यों ही बनवाते हैं अहां मैं उससे बात करूँगा अच्छा तुम लोग वहां चलो मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने के लिए क्या कर रही हो चपल तो अतारो तभी तो सही वेट आएगा यॉर्राइट कपड़े भी उतार दो अपने फिर और भी अच्छा वेट है तेरी हिमत भी कैसे हुई मेरी पूंदी तो यह मोने की तुझे अभी मैं बताता हूं तुरे ठुटे कर दूँगा मैं कौन हूं जानत की गर्मी अभी निकाल दूँगा मैं वैसे भी जितने मज़े तुझे मैं करवा सकता हूं यह बुठा करवाएगा दिमाग को निक्राब हो और यह मेरी पोती है अभे तेरी पोती हो या बेटी मुझे क्या चुम रहे अगर मेरे गाम वाली यहां होते तो वो तेरे नहीं कोला लेकिन मैं चुप नहीं बैटे वाली उसे साथ के बिल में हाथ डाला है किसे फोन करी हैं एक फोन पर ही उसके धज्चिया उठ जाएंगी तेरे दादा की तरह मैं चुप नहीं बैटा दादी अगर डैडी को पता चला तो वह हमें कभी यहां नहीं भेजेंगे आखर बात क्या है मुझे तो पताओ कि मैं बच्चों को सिने बाद दिखाने के लिए थेटर ले गया था वहाँ एक गुंडे ने काविया के साथ बत्तम इसे की इसे बाद करो कि यहां से जाना नहीं चाहिए यही रूकिये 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 पीछे अटिये तुम मैंसे किसी ने इस लड़की के साथ पत्तमीज ही की है आज उसे बीज बजार नंगा करके नहीं मारा तो मेरा नाम भी सिंगम नहीं एक बाप की उलाद है वा सामने आ जुक करका बैठार जल्दी से से निमा होला जाओ काव्या तुम बता कौन है वा क्या ये है ये है पैचानों से आज उसकी मात उसके सामने खड़ी है अरे हमने क्या किया हमको तो जाने दो कॉन बोला पांच मिनिट रुप नहीं सकता जहां एक लटी की इससत का सवाल है और तुझे घर जाने की पड़ी है इसकी जाए तेरी बहन होती तो हट पुलीस की वर्दी में तो कुट्टा भी शेर बन जाता है और पिर तेरी पास तो ग बारा जा पुलीस की बारा हुआ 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 है हुआ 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 है छो फिण करहा हो, है! ं натार के भूको चेरी औक मगाला दुछ? कंगरो आको नहें Discover यह लो बैन तुम्हारा तुम पट्टा देखा पुलीस वाले की बीवी होने का कितना फायदा है हम क्या करें उस बुढ़े ने फासी लगा ली और अपने बेटे को इस बारे में एक इमेल भीज़ दिया कमिशनर साब को अमबसी से प्रेशर आ रहा है इसलिए अफायर लिखने पड़ी तो मारा प्लेट पसर क्यों बढ़ा है अगर आप अरेस्ट हो भी गए तो किसी को पता नहीं चलेगा कि आप अरेस्ट हो गए है यह मैसी मेटर है इसलिए उपर से बहुत प्रेशन आ रहा है हाई समझे न यह आपके लिए छोटा सा टूर होगा आपके जेल जाने से पहले मैं आपके लिए बेल लेकर आ जाओंगा इसी बात की तो पगार लेता हूँ मैं बेल तो मिली है लेकिन यह कंडिशनल बेल है आपको बस 15 दिनों के लिए हाजरी देनी है पुलिस टेशन में नलूर पुलिस टेशन यह तो विजयवडा के पास हुए वो नलूर है यह नलूर पुलिस टेशन है जो टुटी कुरून के नस्दीक है तो प्राब्लम के है यह गौरी शंकर कब काम आवेगा साइन वो करेगा अरे मेरा कोई भी टपोरी चला जाएगा साइन के लिए तुम बस भाई का साइन फ्रैक्स कर दो मैं हूँ ना बाकी मुझ पर छोड़ दो अरे यह मची बसार नहीं है सिंगम एक पुलिस वाले के सामने कैसे बैठ सकते हैं क्या कह रहे हैं चाचा मैं पुलिस वाला बाद में पहले आपका बेटा हूँ बैठ जाएगा मैं मानता हूँ यह इतने दिनों से जो कुछ भी कर रहा है सब गलत है लेकिन आप इस तरह कानून हाथ में नहीं ले सकते यह आपकी बेटी से प्यार करता है सर्फ उसकी एक जलक के लिए पूरा दिन राश्ते पर खड़ाया करते हैं सारा दिन पानी मांगता रहता है चाची हमारे गाओं की लड़कियां शेहर की लड़कियों के तरह घर से बाहर wording से बाहर नहीं में इनकी शादी करवा देनी चाहिए शुबरतो अगर चोरी छुपे उसके घर गए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा अब हाथ मिलाओ गले मिलो चलो मुस्कराओ सर जी आपने दो मर्दों को अपस में गले मिलने के लिए कहा लेकिन अगर इनमें से एक और एक मर्द होता तो आप क्या करते मैं तुझे यहां मारू या फिर घर ले जाकर यह शेर एक एको माफ करता है लेकिन यह चिता एक एको साफ करता है गवर्मेंट कहती है कि पेड़ पौधे होगाओ लेकिन इन दोनों ने तो सारी फसल चेहरे पे होगा लिये तुम्हारा एक पैर कबर में हो और दूसरा केले के छिलके पर अगर इतना जोर से चिलाओगे तो हाट फिल हो जाएगा जाओ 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 एश करो जाओ आगे चाई की दुकान पर रोके ना सर प्री में हाफ आफ कटिंग हो जाए शिंगम रुको रुको एक एसे भाग के कहा जा रही हो एक चोड मेरा ब्रेसलेट ले गया और मुझे चोट लग गई चोट लगई घर में रहा करो कभी चेंग कभी मुबाईल और आज ब्रेसलेट मैं कहा रहा हूं ना चुक्त आप घर जाओ जाओ चलो मैं आसे भोकत में इतना क्यों जार दिया सर जूट बोल रही थी सच में इसके हाथ पर लगा वो घाओ किसी चोर ने नहीं इसने खुद लगाया था व इस गाने को कॉलो ट्यून मला रहा है तो स्टार का बटन दबाई है यह नबर क्ला प्यास्ट है यह दोस्ट कानल इवर की आवाद नहीं मिलेगा आवाद बना मना के केड़ा बना रहा है जिस ठाली में खाता है उसी में होल करता है यह प्रौब्लम किया है दुमारी यह जह दोख रहा पुलिस की आऊके में धूल जोकागी खुदी जाकर सारी चीजे सुनील को दे दी और पुलिस को गुम्राह करी हो मुझे तुमसे यह उम्मीद नहीं थी तुम्हारे शहर में यह सब चलता होगा पर हमारे जजबातों के साथ मत खेलो तुम नहीं तो कहा था कि उस लड़की को उस लड़की को देखने के लिए बहाने बनाने पड़े तुम मैंने भी बहाने बनाए तुम्हें देखने के लिए मुझे देखने के लिए जब एक लड़की एक लड़की को देखने के लिए बहाने बनाए तो उसका क्या मतलब हो सकता है क्या यही कि वो उससे प्यार करती है अपनी जान तक दे सकती उसके लिए बसकर अगली मैंने जब से तुम्हें देखा है मेरे दिल में गिटार बजने लगे दिन का चैन और रातों की नीन सब गायव हो गए तुम्हारी खुद्दारी की मैं दीवानी हो गई एक लड़की अपने होने वाले जीवन साथी में क्या डूंदी है यही कि वो उसे तेर सारा प्यार करें सिम्मेदारी उठाये और यह सारी बाते तुम्हें है सिंगम I love you हुआ है अब कुछ बोलोगे भी आइसे खड़र होगे मेरी आइलव्यू का जवाब तक नहीं दिया पता नहीं और कितना तरपाएगा एक तम उल्लू का पठ्था है क्या का मेरा दिमाग खराब था जो तुमसे प्यार किया अगर तुमने मेरे अलावा किसी और लड़की के बार में सो जान लेगी है कावईय तुम्हें तो प्यास लगी थी ना मेरी प्यास तो बुच गई भावी अब भावी अब ये घर पे बीने लगी उसने तुम्हें गाली तो नहीं दिया न फिर छोड़ो उसक्त करो बताओ कितनी है उससे बड़ी हूं तो फिर कोई भी अट्रा साल की लड़की 35 साल की औरत को क्या बुलाएगी वो दीदी भी तो बोल सकती है चेहरे पे जुरियां पड़ती जा रही है तुम्हें ब्यूटी परलर जाने की जरूरत है तीदी बनने चलिए मैंने ऐसा क्या कहा जो इतना बढ़क गए गुद मॉनिंग सर इसे 15 दिन तक साइन करने नाम क्या है शंकर सेट बाप का नाम बाप का नाम याद नहीं आ रहा क्यों तुम्हारी माने बताया नहीं आईडी दिखाव सर जाने तो ना हम लग गौरी शंकर के अगमी है अरे आपको क्या करना है साइन्स है मतलब है ना शंकर सेट करें हा मैं करूं सर जी मेरा नाम गौरी शंकर है आपने बुलाया हम चले आए मेरा बोल बाला तो पूरे देश में चल रहा है मंत्री जले का संत्री तक सब के साथ उठना बैठना है सब लोग मुझे अपना अजीज समस्ते है इसलिए मुझे उनका काम करना पड़ता है उनकी खुशी में अब हर दिन साइन के यहां तो नहीं सकते हैं फरक पड़ता है फरक आंदनी से पाइडा है उड़ाई से तीन घंटे में तेरा शंकर सेट मुझे इस पुलीस टेशन में चाहिए चलके आए तोड़के ट्रें से उससे मुझे कोई लेना देना नहीं तीन घंटे के अंदर मेर प्रेन लेट हो गई फ्लाइट छूड़ गई मौसम खराब था रस्ते खराब थे ट्राफिक जैम था पेट में दर्द सिर में दर्द उल्टी लूज मोशन कॉनस्टिपेशन कोई बहाना नहीं चलेगा कहना सिंगम ने पुलाया जा तांक यू, हब नाइस दे किदर किदर कलका आए इस्ट्वेक्टर बस आते ही होंगे उसने बहुत संकर सेट आया कौन है यह जो इतना उचल रहा है सेंगम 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 यह सब फेदी की चमकार कौन है यह शंकर सेट है तो साइन लेकर भेज़ दो यहां सर पकड़के क्यों बैठ सर इसने कहा कि आपको मिले बगैर नहीं जाएगा आप आप जानता है मारी पहुंच कहा तक है चिल्ला मात क्रिमिनल है तू तेरी केस रिपोर्ट पढ़ी है मैंने तूने एक बुढ़े को धमकी दियो उसने खुदकुशी कर ली तू यह शंकर सेटैस का क्या प्रूफ है क्या चोटा मोटा गुंडा है कारियां भर के लोगों को लिकिया है हम भी दस च्रक हत्यार भर कर लाएं अरे चाचा आप राई का पहाड बना रहे जाए यह यह से देखो बेटा आज अगर इसने कोई बवाल किया तो यह अपने पैरों पर वापस नहीं जाएगा चार कंदों पर ही जाएगा मैं कह देता हूं हम बारी बैठें कोई कुछ भी बोलया चला जा रहा है मैं कोई मंदर का घंडा जो बजा रहा है इस बुंडी को और इसके चम्चो को बाहर निकालो यहां से सुनरे छोरे मारी एक आवाज से थारी खाट खड़ी हो जावेगी अफी के अफी काट कर रख दूंगा अफी के अफी कोई हमारे गाव में आकर तुमारी बेज़त दी करेंगे हमसे नहीं सकते पूरा गाव तुमारे साथ है तुम बस आवाज दो शांत हो जाओ मैंने कहां शांत हो जाओ गावाड़ों ने जमा करके मनने डर आ रहा है तो भाई लोग पावरे हो गए हैं निकरने में ही बाई है किशन क्या कर रहे हैं गाड़ी से उतर सिंगं भाई चाहो तो मुझे जेल में डाल दो लेकिन आज जैसे मैंने सलिया इसकी गाड़े में घुसाया वैसे मैं इसके अंतर डालूंगा सिंगं भाई बोलो तो काटना शूर करूँ सुन लिया तुने देख लिया तुने समझ गया तू तूने आवाज लगाई तो ये लोग जमा हो गए मैंने दहाड लगाई तो क्या होगा जानता है तेरी गीदर भपकियों से सिंगं नहीं डरता तूने क्या सोचा मामूली सा प्रजिस्टर पर अंगूठा लगा और दफाओ जाना अगले चौदा दिन भीगी बिल्ली के तरहा आके अंगूठा लगाना क्योंकि मेरी हटेगी तो स्ट की भटेगी अरे गुस्सा थूख दीजे भाई गुस्सा थूख दीजे इतना गुस्सा सेहत के लिए अच्छा नहीं है अरे कलकर चोकर नहीं नहीं पूसवाला बनाया है उसें देख लेंगा भाई अरे तुल भाई को सम्झाना बैठी ने गारी में कि मारे वास्ते बजा के रख्या था पता कर लिए उसकी पोस्टिंग दूसरे शहर में हुई है सीम मदद कर सकता है मारे उससे के होगा उसकी पोस्टिंग अपड़े शहर में उस खाकी वर्दी ने आप आप हम उसके वड़ाएंगे तुम दोनों को अगले साल वापस आना ही होगा काव्या अपने गली की चेन का खयाल रखना सारा सामान आजे में सबागे सब सुनो रोशन रास्ते में अपनी जो देवी का मंदिर आता है वह दर्शन करते में जाना पिछली बार नहीं कहें थे त पैसा इद्जाम अगले साल भी करना है अभी अभी आए और अभी जा भी रहो अरे भाई थोड़े दिन हमारे पास और रुख जाओ किसी काम से मुझे अरे काम तो पूरी जिंदगी करना है लेकिन आपको अमारे बेटे की चादी में जरूर आना होगा हाँ जरूर आउंग इतनी बड़ी जिम्मेदारी उनके सर पर होती और तुम कहते को वह कुछ करते ही नहीं कुछ भी बोलने से पहले हजार बार सोचा करो आप मैं तो ऐसे ही सब के सामने कुछ भी कैसे बोल सकते हो तो मैंने क्या गलत कह दिया मेरा बेटा पुलिस में है जो आपनी खुद गलत काम करता है उसे ही पुलिस वाले पसंद नहीं आते हैं तुम यह उल जुनूल बाते हैं कि शहर में करूँ यह आपकर लगाना मुझे सब यह कराय पर पादी पादी पहां देखो तुम्हारी भी दो बेटिया है एक की शादी पुलिस वाले के साथ ही होगी देख लेता जिन पुलिस वालों को तुम गालिया दे रहे हो आज उनकी वज़ा से ही तुम महफूज हो वो तो अपनी जान तक कुर्बान कर देते हैं पर यह सब तुम कहां समझोगे आदबी की स तुम कह रहे थी कि तुम मेरी शादी रुकवा दोगी सच में रुकवाओगी इतनी हिम्मत है दुम्हें है हिम्मत I can do it I will do it I know you can't do it कुछ भी प्रिया मेरे बारे में बता जरा अगर मेरी शादी रुकवाई ना तो तुम्हारी भी रुख जाएगी वाट बला ऐसी कौन सी लड़की होगी जो खुद की शादी रुकवाना चाहेगी हां दीदी इंडारेक्टियों तुमको हां केकर चला गया सोच क्या रहे हो तुमसे प्यार करता है ए शेरनी हाथों में मेहंदी लगा ले सच्चा आशिखुन नहीं मानी तो उठा के ले जाओंगा प्रिया मैं बहुत खुश हूँ मुझे नाचने का मन कर रहा है यह कौन है वही खडूस बाप का खडूस बेटा अगर तु एक बाप की ओलाद है तो मेरे खेट में बैर नहीं रखेगा मैं तेरी जम्मेन में पूरा कव पूरा आके श्रों जाओंगा एक ही गाह में रहने के बावजुद इस औरत से तुम लड़ रहे हो शर्म जासर खेट का मामला है एक औरत होने के बावजुद तुम जमीन के टुकड़े के लिए लिए च्राइए धरा रहा हम दोनों को जेल की हवै कि खिलाओंगा तब थीकाने आएगी दाया हो क्या सोच रहा हो क्यों ना हम भी वही करें जो सिंगम सर करते हैं चपी लेई करना बलाओ अब गले मिलो गले मिला देखा, मैंने दोनों के जगड़े को कैसे प्यार में बदलते हैं, अरगर का है इसी तरह अगर वोरो देश के लोग ऐसे ही गले मिलते रहे तो लोगों के बीच के जगड़े कायब हो जाएंगे अब इस बारे में गवर्मन्न से बात करनी चाहिए दीदी, खाना देना क्या हुआ मा, सब ठीक तो है न, ये क्या है सिंगम भाईया, तुम्हारा शेहर में ट्रांसफर हो गया और इस लेटर को आए चार दिन हो गया और तुमने हमें बताया नहीं तुम हमें चोट नहीं पहुचाना चाहती थी या फिर हमें बिना बताया यहां छोड़कर शहर जाना चाहती थी ये क्या क्या रहे यो मा वो मुझे प्रमोशन नहीं चाहिए प्रमोशन नहीं चाहिए, ये क्या कह रहा हूँ दरसल पोस्टिंग चन्ने में हुई है और मुझे वहां नहीं चाहना लेकिन क्यों मैं कैसे जा सकता हूं आप लोगों के बिना मैं नहीं रह सकता बेटा तुम्हें अपने काबलियत के वज़े से प्रोमोशन मिली है और ऐसा मौका हर किसी को नहीं मिलता हमें तुम पर गर्व है हम भी तुम्हारे बिना नहीं रह सकते बिल्कुल तुम्हारी तरह तुम्हें पता है कि मुझे तुम पर कितना गर्व हुआ जब तुमने उन दोनों परिवारों को समझाया लोगों को तुम्हारी बहुत जरूरत है बेटा और आज तुम्हारे प्रोमोशन बर भी मुझे गर्व है सिंखम मुझे पता है तुम जाना नहीं चाहते लेकिन बाउचे आपकी खुशी में ही मेरी खुशी है हुआ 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 है हुआ हुआ है शेणी स्पीकिंग क्या कर रहा है मेरा सिंकम बस गुम रहा हूं सुनो ना फ्लाइट पकड़के यहां आजाओ साथ में डिनर करने जाएंगे तुम बुलाओ और मैं आओ ऐसा हुआ है इसे कंप्लिट करवाने के बाद सब्मेट करते हैं बनाके दे दो और आपको काली चलेगी या तुम्हें पता नहीं है मेरा मतलब आपको अलग-अलग टेस्ट करने की आदत है सुना चल्दी बालकनी में आजाओ क्या हुआ तुमने न्यूज में नहीं सुना चैनने में भूचाल आगे है क्या यहां तो कहीं भूचाल नहीं है भूचाल आसमान में नहीं जमीन पर है हाई तुम इधर यूनिफॉर्म और जीप में इंस्पेक्टर आफ पुलीस चैनने इंस्पेक्टर आफ चैनने यू इरिटेटेटिंग इंट्रेस्टिंग सुनिये ना पुलिस आपने कोई लवना तो नहीं किया क्या अगर पहले बतादेता तो तुम्हारी या कुष है कैसे देख बाता आप सर्फिन बाइब होगी यह दाटी कुछ नहीं जाती तुम्हारी दोबेटिया एक कि शाधी पुलिस वाले के साथ ही होगी देख लेटा यह सब उसी पनिये का काम है तो आज रात दिनर पे मिल रहे हो ना किस से बात कर रहे हो बताओ तुम इंडिया की सबसे बड़ी साइकल कंपनी के मालिक की बेटी हो समझ गई तुम आपकी इज़त मिर्टी में मत मिलाओ पहले उस हवलदार का नंबर डिलीट करो अटाओ अपन हमारे घर में चुरी मुरी हो गई तो हमें पुली स्टेशन जाने की जरूरत ही नहीं हम दावाद को ही घर बुलादे मां आप भी ना आदी हूँ दीदी डाडी ने नंबर डिलीट करने को कहा था अब क्या करोगी कर दिया क्या डैदी का नंबर क्या रे तू हमारे आजमें को बार बार अठासा लेकर दा है अप्ता कैंपर मिल जाता है अवधान तेरे को इतनी चर्वी क्यों चड़िय है जगता है तेरे ट्रांसफर का बंदोबस्करणा बड़ेगा इंस्पेक्टर रविकुमार क्राइम ब्रांच वेलकम सर्य इंस्पेक्टर भरत यह हमारे कॉंसिबल्स वह इंटरोगेशन रूम और सर्व रहा आपका रूम चलो सर हमारे अंडर बारा इलाके आते हैं पर ज्यादा तर प्रॉब्लम तीसरे लाके में होती यह नया चिकना कोने रहे चल भार जा चिल लाता को मिलना कि मस थंड़ा थंड़ा तेल से मालिस करेंगी तेर कुब्ल में कि अगरे से पसिन्य चूट गए जटका लाग गया लगणा भी चाहिए जटके देने के लिए तो तड़ने यहां बुलाया है सुनरे थारे डिपार्टमेंट ने तो सिर्फ थारा प्रमोसन किया लेकिन इस थाने में थारी पोस्टिंग करवाई है मैं ने रे इस नक्से में जिस गाओं का नाम भी नहीं है उस गाओं में मन्ने बुला के तूने मारी बुछ लगवाँ दी अब मैं यहां थारे बुछ लगवाँगा क्योंकि अब तू महारे एरिया में है साड़े बेचती की पारी अब थारी खूड के आस्व रुलाओंगा थन्ने तू महारे से भाफी भागने के लिए तरच जाएगा यही वर्दी पैनकर तू महारे को अपना तम दिखा रहा था अब यही वर्दी रिकाल कर मैं थारे को राजते पे नंदा दुबाऊंगा कान खोड के सुले खाकी वर्दी आज से थारी उल्टी गिलती सुरू होती है मारी चुटकी के सारे पे मारे आदमी थारी ऐसी बजाएंगे कि तो चुटकी बजाने के काबिल नहीं रहेगा समझ गया छोड़े हेजन है का हमyu तो हम सब जहें को दुम मों थे कैस अब मत numéro पिल्ला है पूरिब आई डल सकता जाओ इसके लिए्ट आancing एड़rika क्या तो यह ले तो पुलीस वार परात वार ना अभे रुक क्यों गया मार ना अभी तु मुझे अरेस्ट करेगा फिर तु यह मुझे शंकर सेट के पास तुम हिलाता हुआ छोड़ने आएगा इसी पिसाप लाइन पे है अरे देखो इसके बाप का फोर आ गया तुमने शंकर सेट के आदमियों को क्यों जोड़ो नहीं मैंने अरेस्ट नहीं किया तो मुन्हें आरेस्ट नहीं करोगे और कर भी नहीं सकते बच सब्सक्राइट अर्डर कल सुबहें आट बचे आजानों कि अगया है कि अगया है उसके घर पर पत्थर किस ने फेका है मैंने फेका था भाई मैं तो सरी फोड़ने वाला था यह जग्गा बीच में आ गया दर के मारे वो कल्ली गाउं चाला जाता है कि अक स्लमेरी आमें मरडर शोगैंसर मरडर हमें किसी नहीं से फोन किया था एक मुर्डर के बारे में किसने जा था कैसे आउ तो या रोज मर्डर होता है इस गसाई नहीं हाथ दो बख्रें और चार मुंगिया काती हैं मैंने अपको फोन किया था इसे ले जाइए और फासी के सजा दिये, सार. गुलू बनाया, बोला मुझा आया, गुलू बनाया. जानू. मुझे तुमसे अभी मिलना. क्या पहन के आऊं? क्या हुआ? मैं रिजाइन करना चाहता हूँ. तुम रिजाइन करना चाहते हो? फिलाल तुम गुसे में हो. अगर मुझे घुस्सा आगया, तो इंदे मैं गोली मार दूँगा. हाँ, तो मार दो ना. बंदू गोली मारने के लिए होती है, रखने के लिए नहीं. मारना शुरू क्या, तो लाशों के ठेर लग जाएंगे. क्या परक पड़ता है? वैसे भी उन्हें जीने का कोई हक नहीं है. अगर तुम गाओ चले गए, तो गाओ अलो को क्या मूँ दिखाओगे? तुमारे माबाप क्या सोचेंगे? और तुम आईने में अपनी शकल देख पाओगे? तरीका सही हो या गलत. एक पुलिस वाले का काम में समाच से गंदगी को अटाना. और तुम इन गुंडों से डर के अपने फर्ष से भाग रहे हो? ए, भाग नहीं. पीछे हट रहो. ऐसा तुम्हें लगता है, पर लोग क्या सोचेंगे? यही कि सिंगम डर के भाग या? मैं एक इजददार परिवार में पैदा हुआ. एक महान गाओं में बढ़ा हुआ. मैंने हमेशा अच्छे काम किये हैं. लेकिन ये शहर कीचर से बढ़ रहा है. और मैं अपनी वर्थी पर ये कीचर के दाग नहीं लगने दूगा. अगर तुम्हें इतनी तकलीफ हो रही है, तो पीछे हटने के बजाए इस गंदगी को साफ कर दो. मैं उस सिंगम से शादी नहीं कर सकती, जो डर के मारे भाग रहा है. मुझे मेरा वो सिंगम चाहिए, जिसने मेरी इज़त बचाई थी. मैं लोगों की रक्षा करने वाले उस शेष से शादी करना चाहती हूँ, जो दूसरों को बचाने के लिए अपनी जान तक निचावर कर सकता है. कहां गई वो मर्दान की? उस दिन एक लड़के ने मुझसे बत्तम ही जिकी, और तुमने उसका पीट-पीट के बुरा हाल कर दिया. कहां गई वो हिम्मत? एक पत्नी होने के नाते में कभी भी नहीं चाहूँगी कि मेरे पती पे किसी भी तरह की मुसीबत आए. लेकिन मैं तुमसे प्यार करती हूँ, खुद से भी ज्यादा, और हमेशा करती रहूँगी. तुम्हें जाना है तो जाओ, मुझे अपनी जिंदगी से निकाल कर. भाई लो, वो ही उसका प्रे ना? तुशंदर भाई में खुसन ले रहना है. चम्या के साथ आए लाई. आई टेम बाव यह तो, तुम्हें सिंगम में सा क्या देखिया, औरे. कभी हमको भी आजमा के देख लें. भाई बाई बैको से शिके में थे प्ल Всे आवे थारारा, वाताजा लेकिना है. अवे साले दिखाइनी देता गाहड़ी में, मुझा लेक लेकि भेकशा तुम्हे, रुट कदाम सुझ तधागा। जाने ने बाए लेफ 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 देख साला के भाईक खड़ी है उड़ा देख साली को आवा देख साला यहीं कहीं चुपा होता यह बाईक तोड़ दीना और तुम हूँ क्या देख रहा है चल रिवर्स ले अरे उस दिन पुलिस टेशन में बहुत उचर रहा था उसकर आसमान तो दिखा दिया अब बाताल भी देख लें अपने भाई को पून लगा वह अचाली स्पीड हवा में लटक रहा हूं किसी बीवक्त बगवान को प्यारा हो जाओंगा देखता हूं कैसे बचाता है बागा लोगे चोड़े में चोड़ दूं हाँ चोड़ेने और स्ट होचे यूश घटुट लोगे चाली किसी बीवक्त ला得 ङूओ़ेन किसी बीवक्त बड़ने इस तो कर दो, कर दो. कर दो. कि अधिए जाना पड़ेगा थोटें ना रही बारे चोटी वाथ ना रही बारे चोड़ों को एक रस्की आए चलो गाली दिखलो अगर बाई जाते तो मामला और भिगड़ जाता अब अपने कोई उस इंस्पेक्टर को डंडा करना पड़ेगा क्या जाए ये? काविया मैडम ने दिया है उसे थांक्स कहना ऐसे ही शेर बने रहो मेरी शो ना? के इंस्पेक्टर, सुनो है कि आजकल थारी बाड़ी बहुत गर्म होए तो सोचा कि थारी बाड़ी पर बरब डालके थंडा कर दूँ भाई देख थारे साथ तो मेरा कोई प्रॉब्लम ना है तो फिर ये रोज-रोज का किट-किट क्यों? बिते हुए कल को भूल जा और चड़ते हुए सूरज को सलाम कर भाई के साथ काम करेगा तो हाम और गुटली दोड़नों खाएगा कैसा का? अरे मारे चछोरो को जेल से आजाद कर दे और के? एफायार दर्ज हुए है भाड में गई थारी एफायार कागस को टुकड़े फार देना गवर्मेंट रेकॉर्ड है भाड ना गैर कानूनी है अरे कौन पुचे थारे लिए टेंपो भर के भिजवा दूँगा तर गया जाला पुलिस वाला देख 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 ए हुई ना अपनो वाली बात क्यों बे एफायार क्यों भाड़ा तुने? है? एफायार क्यों भाड़ा तुने? जाला यह भी मजाग कर लो है एफायार क्यों भाड़ा तुने? एफायार भाड़ने की हिम्मद जैसे हुई था ए ए सिंगा मुर्थारे को मालू मैंने मैं किसका भाई हूँ तु तो ऐसे बोल रहा है जैसे तेरा भाई सत्यूक का राम है और तु लक्षमट वो एक गडर चाप गुंडा है और तु सड़क चाप तुने मेरे पुलीस टेशन में आकर बहुत बड़ी गलती की है बिना मेरे पॉमिशन के बैठने की गलती की है और तुने सबसे बड़ी हल्ती की है मेरे इन भूनों को तोड़कर अब मैं तुझे तोड़ूंगा तुम लोगों को सोए हुए शेर को नहीं जगाना चाहिए था अब देख कैसे शंकर गुंडे की हुकुमत जड़ से उखाड़ू मैं तुम लोगों की हस्ती मिटा दूंगा रवी सर गाड़ी में कैर कानूनी शराब है केस बनाओ बीडिया को बुलाओ तुम अपने आपको समझते क्या हो क्या तुम किसी के भी खिलाप जब चाहो तब ही केस ठोक सकते हो तुमने एफायर कैसे भाड़ी और उस बेचारे जगा को तुमने खाम का फसा दिया सबसे पहले उसे रहा करो आपका बयान कोरे कागस पर लिख कर दीजे छोड़ दूगा मैं तुम्हें लिख के दूँ मैं सब लोगों को पता है कि इस बेचारे की कोई गलती नहीं धोके सोसे पसा है क्या कहा आप कहरे हैं हमने इस दोके से पसा है ये बेचारा है ये चाहरा है क्या कहना चाहते हैं आप ईलजाम लगा रहे है इस पॉलिस टेशन हे जितने ऑफिसेर हैं सब चुटे हैं का पुलीस इंस्पेक्टर हूं लेकिन अपनी ड्यूटी पूरी इमांदारी से निभाता हूं चाहे शेहर हो या गाओं मेरे लिए मेरा फर्ज ही सब कुछ है समझे तुम सरकार सबको एक सी वर्दी देती है लेकिन फर्ज निभाने की आग अंदर से आनी चाहिए वह आग सिं अपने पसीने से सीच कर जिन्दगी गुजार लूँगा तेरे जैसा कुत्ता बनकर हराम का मैसा नहीं खाऊंगा निकाल यहां से भूल मत मेरे अंदर ऐसे दस पुलीस टेशन है तेरे अंदर में चाहिए जितने पुलीस टेशन हो और मेरे अंदर में बस एक पुलीस टेश देख के फड़ गई गया, सोचा नहीं होगा मैं यहां आओंगा, सोचा नहीं होगा तेरे घर में तेरे सामने खड़ा रहूँगा, सिंखम का नामों निशान मिटाने चालाता तू, लिया आगया सिंखम, आना, मार, मार ना, है, क्या, मारे छोकरों के रेश्ट करके बहुत ब लोग मारे जाएंगे, इसलिए लड़ाई होगी तो सिर्फ तुझ में और मुझ में, बर्द का बच्चा है, तो आ, बजबन से सुनता आया हूँ कि कुत्ते हमेशा जुण में रहते हैं, जुण में हमला करते हैं, और तेरी इस कुत्तों की जुण और तेरे लिए मैं बस अ जायक नहीं रहा, तुने शेर की तस्वीर देखी होगी, उसे सरकस में देखा होगा, टीवी पर देखा होगा, लेकिन कभी किसी शेर को, जंगल में खुले आम चलते हुए देखा है, कभी जंगल में उसकी तहार सुनिये तुने, उसे किसी जानवर पर चपटते हुए देखाए, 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 देखाए! ये गाउवाले का हाथ है, शंकर सेठ, एक मर्द का हाथ है. ये ना कभी किसी के सामने फैला है, और ना कभी फैलेगा. पुलिस की टोपी पर तुने तीन शेर देखे होंगे. मुझ में चौदा से यहाए, जो किसी को दिखाए नहीं. मगर मेरी हटेगी न, तो सब की फटेगी. अन्ना नगर से निकलाओं, शिवनगर पहुंच गयाओ. ना ही अन्ना नगर है, ना ही शिवनगर. इप के घर पही आके बेज्जिती कर गया. इस शंकर सेट के रियल स्टेट के अलावा और भी बहुत से काले धने हैं. अब तो घर वाड़ी भी मारी जतना करेगी. इसका नेटवर्क पूरे देश में पहला है, यह बहुत बड़ा केम खेल रहा है. मारे को लगा था यह चचुंदर है, पर यह तो सेर निकला. अब वो बुट्टे की केस के सणवाई कब है? अब ले हैफ के सणवाई है. यह केस कब खतब होगा? अगर उसी के ठाणे में जाकर उसको नहीं मारा, तो मारा नाम बदर देना. सारी गाड़ी हैं चेक. काविया, बोलो, कैसी हो? वीकेंड है तो फैमिली के साथ घूमने जारी. आल कॉल यू लीटर. डाड़ी, ACR रोड में बहुत ट्राफिक जैम होगा. वाइडोंट टेको एमा रोड? तस राइट. तेक राइट. राइट राइट. यहां इते पुलिस क्यों हैं? कोई मिनिस्टर आ रहा होगा. सार, गाड़ी की डिकी खुलनी होगी. रेगुलर चेकिंग होगी. ओके, करियाओं. आरसे बुक और लाइसेंस दिखाई होगी. हाँ, काविया, कहा हो तुम? तुम्हारे राइट साइड में ओपजिट की तरफ देखो. ओपजिट? तुम तो अपनी फैमिली के साथ हैं. सॉरी, सर. मैं अपना लाइसेंस लाना बूल गया. सर, आरसी बुक है, पर लाइसेंस नहीं है. मैं इने जानता हूँ, जाने दो. मैं इसे नहीं जानता. आपको लाइसेंस चाहिए न, अब ही मंगवाता हूँ मैं. यार, तुम्हारे डैर तो कुछ ज्यादा इस दिखी है. मैंने उनसे जाने को कहा, फिर भी नहीं मान रहे हैं. बचपन से ही ऐसे है. तविया, फोन मुझे दे. एक सिकिंद ममी से बात करे. अंटी. कितनी अजीब बात है, हम आपने सामने होने के बावजुद फोन पर बात कर रहे हैं. नहीं आंटी, वो क्या है ना, अंकल थोड़े गुस्से वाले है ना, तुम्हें दूर रहता है. छोड़ो उन्हें, जब भी तुम्हारे बाब आबुजी है, हमारे घर जरूर ला रहे हैं. हाँ, अंटी. मुझे बात कर रहे हैं, मुझे दवाब भी चुन पर. मेरे टाड़ी कितने संसिया रहा, ओफिस से लाइसंस मंगवाया. काश वो अपना लाइसंस एक बार खुद देख लेते हैं. क्यों? क्यूंकि वो तीन मेहन पहले एक्स्पायर हो चुका है. कौन है? फोन पर कौन है? क्या हुआ काव्या? वो इंस्पेक्टर न? क्या उसने शेडूल पूछने के लिए फोन किया है? कब निकलोगी, कब पहुचोगी, कौन से रास्ते से जाओगी? उसने आपको मंडे ठीक 10 बचे आर्टियो ऑफिस में जाने को का है. आपका लाइसन्स और दो पासपोर्ट सा इस फोटो ले जाने को का है. किसलिए? आपका लाइसन्स तीन महीने पहले एक्सपायर हो चुका है. अगर आप एक्सपायर लाइसन्स के साथ पकड़े जाते हैं, तो छे महीने की जेल और पाच हज़ार फाइन लगता है. मैं भी आज तक जानने ही पाते हैं. बस भाई इधर ही रोग दे. अरे मजूंदार? तुन यहां? अचानक कैसे आगया? आपकी जगह पर जो इंस्पेक्टर आया उसने मजे दो मेने के लिए सस्पेंट कर दिया. इसलिए मैं उस गाउं में वापस नहीं जाओंगा. आप मेरी पोस्टिंग इधर कर दिजिए. मैं आपके साथ ही काम करना चाहूंगा. उसने दुझे सस्पेंट क्यों किया? यह बहुत ही लंबी कहानी है. मजूंदार! तुमारे एरिया से एक लॉरी गुजरेगी. उसे अपनी जान पर खेल कर रोकना है. फिक्र मत कीजिए, सर. मैं उसे रोक लूँगा. हिंदुस्तान की इजद का सवाल है. कोई गर्बन नहीं होनी चाहिए. ओ और सर. कुछ समझे? दिमाग होता है तो आपके साथ थोड़ी होता है. चाट, you nonsense of idiot, of fools, of rascals. याइस साब, अब मेरा promotion तो है. गेर कर दो रॉकर रॉकर. शक्षेकल, इंस्पेक्टर साब. पापा जी, आपकी लॉरी में गेर कानूनी समान चुपा है. ऐसी मुझे information मिली है, मुझे चेक करना होगा. ओ जी, अपने लॉरी विच कोई गेर कनूनी समान मिली है. पर आइवान टू चेक. तुसी चाहो तो चेक कर लो. कावान, चेक लॉरी बिजिटली. सार, लॉरी का मुझे खाली कुछ है ही ने. मुझे टाउट था. ये चीफ इंस्पेक्टर हमें गलत information दे रहा और interrogation करने कह रहा है. टाइम पास कर रहा है. अमें इस पापाजी पर शक नहीं करना चाहिए. ये बहुत ही मेंती लग रहा है. आजे पापाजी करने लग चाहिए. ये बहुत है. अजुबदर, लॉरी का है? अपने पूरी लॉरी चाहन मारी लेकिन उसमें खुछ भी गयर कानूनी नहीं मिला, सर. अरे घंचकर, वो लॉरी ही गयर कानूनी नहीं मिला. तुमें दो मेने के लिए सस्पेंट किया जाता है. सर. किसका बजरा है? आपका बजरा है. मेरा है. हेल गया तौर्टा सिस्टम? ओए पापपे! साटी लॉरी गेर कानूनी या और इसके साथ मुझे बाइक भी फ्री मिल गई. तौर्टे बाइक में आरसी बुक नहीं है. मैं कैसे बेचंगा है इसे पंजाब में है? मुझे अपना एड्रेस बेजो, मैं आरसी बुक भेजता हूँ. मैनू के लल्लू समझ रखा है. तो फेर? सटा इमेल शीमेल है, लिखना है तो लिख ले. आ बता हूँ. जोलर सिंग एक जोलवजार डॉट कॉम. राधिका, वो जो आ रहा है न, वो मेरा बॉइफ्रेंड है. अरे यार, तेरा बॉइफ्रेंड तो कॉला पीस है. वेल्कम, यह है मेरे सारे फ्रेंड्स और यह है सिंगम. तुमने तो कहा था ब्लैक और ब्लू पेंड क्या हो, यह सब भी वही क्यों पहन के आई है. यह हमारा ड्रेस कोड है, हम लोग जब भी मिलते हैं, सब एक ही कलर के कपड़े पहन कर आते हैं. काविया, यह क्या है? एक छोटा गिफ्ट, देखो यहां क्या लिखा है. तुम सब के चहरे इतने खुबसूरत है, बालों से ढखोगे तो खुबसूरती नजर नहीं आएगी. हाँ, लेकिन अब अच्छा लग रहा है. हाँ, मैं आग्या हूँ. काफिया अजरा इधर आना? जितने मांगे उतने है. भाई, यह सिंगम तो जिंगम की तरह चुक्का हुआ है. निकलो. ओके, ओके, ओके. अवे, दिखे. चली, उस गाड़ी का पीछा करो. सिंगम वा कैसे पहुचा? छोरी ने उठाड़ा. इस मेटर में अगर सिंगम भी सामिड़े, तो तोनों का टुपड़े, टुपड़े करें. ए, जा करें यो, छोड़ो मुझे, छोड़ो. अरे थारा दिमाग फिर गया के? तर ने बोला था ना, पुलिस गन फार्मला करना, फिर भी लेकर आ गया? सर, मेरे विश्वास करो, मैं पुलिस को साथ लेकर नहीं आया. आपकी बताई हुई जगह पर मैं पैसे लेकर आया, मुझे क्या पता, वहाँ पुलिस आएगी. आपको जितना पैसा चाहिए, मैं दूँगा, लेकिन मेरी लड़की आँगा. मारी बात ध्यान से सुन, ECA रोड़ पे जो होटल ब्लूडी है वहाँ पहुंच, पैसे दे और छोरी को ले जा, विथारी छोरी कुछ नहीं होगा, एई, उसके साथ को यह है, कोई देख तो नहीं रहा, सबसे पहले दू उथारा पोन वहाँ पे छोड़, क्या, और वहाँ से आगे बाड़, लेकिन आपसे बात है, थारा फोन, उसने फोन ठेक दिया, उठा फोन, उठा, ठीक है भाई, चेकर, रिसेंट कॉल चेकर, सुबह से किसी का फोन नहीं आया भाई, निकलता हूँ भाई, वह उदर खाली छोड़ी के साथ घूमने आया, त वह खाके वर्दी आता ना, तो दिखाता में पावर, घड़, घड़ के आगे लिए, जली का, बस, बस, रुख, कहां जा रहे हैं, मैं, मैं, मैं आफिस से खर जा रहा हूँ, लेकिन आपका घर तो उस तरफ है, मैं बहला तुमसे जूट क्यों बोलूँगा, कुछ तो गड मैं रेस्टराँ से यहां तक आपका पीछा करते हुए आया हूँ, देखो, इस शहर में मेरे एक नहीं कई घर है, तुम मुझे सवाल पूछते जाओगे, और मैं उन सब का जवाब देता जाओगा, तुमें मुझसे प्रॉब्लम क्या है, तुमें मुझसे प्रॉब्लम क्य आपको मेरे साथ पुली स्टेशन आना होगा, तुम पागल हो गया हूँ, ठीक है, बस करो, मैं बताता हूँ, उन लोगों ने प्रिया को किड्नाप कर लिया है, और कह रहे हैं कि पैसे नी दियो तो उसे मार ढालेंगे, जैसे आपने कहा, उन्होंने पैसे के लिए किड्ना प्रिया को कुछ नहीं होगा, आप पिक्रमत कीजिए, मैं हूना आपके साथ, देखो तुम चले जा, तुम रहे तो मावला बिगर सकता है, मैं आपके बेटी को खोना भी जाता, प्रिया को कुछ नहीं होगा, मैं तभी एक्शन लोगा जब वो सेफ होगी, अब अब बैकि उनके प्लान के बुताविक चलिए, कावे आपना खोन दो, किसी को बता नहीं चलना चाहिए, आपके पास पोन है, पोन सीफ पर अठके आप मुछ से बात कीजिए, रभी, प्रिंग दे लागेज, ओके सर, उस गाड़ी से कोई नहीं होगा, शायद ये बाली होगा, सर, ये मेरे बेटी को कुछ नहीं होना चाहिए, कुछ नहीं होगा, बैग ले लो, शायद, बैग रखाली है, चलिकल ले बेग, बोलोग पैसे लेके जा रहे है, पैसा जरूरी नहीं है, लड़की की सेफटी जरूरी है, चल्द, चलगा, पासे, गाड़ी में बैठने दो, जैदी अब कर दो चल्ब यान बदेख यदि अदिका देतर बज़ यदिका देख वाल यदिका देतर अदेतर कर देख क्सराइ यद्यका बदूस कर देख अदूस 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 व superior जबी, सर, आप्यूलेंच पुलाओ एक सेलफोन मिला था, फिर हमें बता चला, कि वो फोन भी चोड़ी हुआ था, वो भी किटनैबिंग से एक दिन पहले, और उसे भी किसी ने वापस देने का वादा किया था, लेकिन शिवनगर मतलब अन्नानगर और शिवनगर के बीच कुछ कनेक्शन है, अन्नानगर और शिवनगर, अन्नानगर, शिवनगर, रोशन, ठाकुर सर, आधिराच को यहां कैसे? दिखिए, मिरी बात ध्यान से सुनिए अन्नानगर और शिवनगर ये नाम मैंने आपके मुझे कहीं सुने है ना ही ये अन्नानगर है ना ही शिवनगर सर, शंकर सेट के घर पर उस दिन कोई आदमी फोन पे बात करते वक्त ये नाम ले रहा पहले पता होता, तो तुझ पर गोली चलाता मैं भाई यब मुझ पर चिला रहे है मतलब हम एक ही गष्टी में सबा रहे हैं मैंने तुझे कभी उनके साथ काम करते नहीं देगा मैं उनके साथ होता ही काहूँ उनके साथ मेरी डिलिंग सिर्फ मोबाइल फोन पही होती है सर मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है मैं किसी शंकर भाय को नहीं जानता ये दवाई के वज़े से मुझे नीन आ रही है कुछ समझ में नहीं आ रहा देख तबियत का खैल रख शंकर सेढ stirring उस लटकी को किड़नाप कर वया वहिए किड़नापिन का राकेट चला रहा है उसने पैसों कि लिए बहुट से लोगों को किड़नाप कर वाह लेकिन हमारे पैस कोई ऑफिशल कंप्लाइन नहीं है पहले उसके टट्टूओं को उसके खिलाफ बुलवाना होगा कैसे सर? सर आप कहना क्या चाते हैं? आप लिकीन के साथ कह सकते हैं? हमने जितने मुझरिम पकड़े थे उनमें से दो ने अपना मूग खोल दिया है वो कहते हैं उन्होंने 15 से ज्यादा किटनापिंग्स की है और हर आदमी से 40 से 50 लाख रुपे मांगते थे जो भी इनके खिलाफ कंप्लेंड करेगा हम कोशिश करेंगे बहुत जल किटनापर सा खुलासा होने वाला है भाई अमारे छोरों ने मूह नहीं खोला होगा यह जरूर उस से इंगम काई खेल है लेकिन पाजा तो महारा बज रहा है ना सारी मीडियो और प्रेस हमारे पुलिस डिपार्टमेंट का मजाग होड़ा रहे है सीम और होम मिनिस्टर कुछ पूछेंगे मैंने लोगों से अपील की क्योंकि मैं जानना चाहता था इसकी चपेट में कितने लोग आए हैं यह मेरी चाल थी सर हमने सुचा था पंदरा कंप्लेंट्स होंगी लेकिन अब तक 40 लोग कंप्लेंट कर चुए किसीने मेरे मेरे बेटे को निकितना था मैंने अपने बंचे को शुरुवाने के लिए 50 लाग चुपई दे थे यह दिखिए सर बड़े लोग जिन्होंने ब्लाक मनी से फिरौती दी थी वो यहां कभी नहीं आते अरे पले सिंगा पोलिस ओफिस है रहा पर उसके जी में जो भी आएगा बोलेगा मुझे उससे मिलना है मुझे कुछ नहीं सुनना तुम कहां थे अबदक मुझे तुम जैसे पुलिस ओफिसर की तलाश थी एक छोटी से गाउं से आकर तुमने यहां तहल का मचा दिया जो भी इस किड्नैपिक से जुड़े होए हैं उन्हें तुम छोड़ना नहीं और साथ ही ACP की पोस्ट के लिए प्रमोट करता हूँ Get the order ready So, order लिखिए ट्रामेल लाडू के किरह मंदरी के आदेशों के अनुसार मिस्टर सिंगम को अब प्रमोट करके असिस्टिन कमिशनर और पुलीस बना दिया गया है समय करता हुआ तुम के लिए प्ठाफ पिर सुनेशों कुछ प्रमोट के लिए यू बाड्बोसा थानुसा किह बीजा सुनेशों के आदेशों किअ अनुसार दाई, लगता है आपके ससराल जारे का इविटेशन दाया है मेरे हाथ में पेपर देखकर इसे अरेस्ट वारंट समझ रहा है यह मेरा प्रोमोशन ओर्डर है एक आउम इंस्पेक्टर क्या उखाड लेगा यही कहाता न तुने अब मैं असिस्टन कमिशनर अफ पुलीस ही अडिशनल पावर्स के साथ जब आम इंस्पेक्टर थाना तब अकेला खड़ा रहता था लेकिन आज मेरे पास पूरी पूलीस फोर्स है मुझे लगा तु आम गुंडा है बिल्डर से मांडवली करवा के थोड़े से पैसे कमा के जीरा होगा पर तू तो गरीबों से पैसे चीनता है उन्हें धंकी देकर डलाता है उनके बच्चों को किड्नाप करवाता है चालीज बच्चों के फिरोती के पैसों पर जीरा है तू तुझे तो, तू तो कहा है सिर्फ चालिज छोरों को नहीं पच पंचोरों को किड्नैप किया है कौन गवाई देगा हमारे खिलाफ तारे जैसे बहुत देखें जो उखाड़ना है उखाड़ दे अब निकल यहां से निकलता हूं लेकिन तेरे पूरे नेटवर्क को उखाड़ दूगा बिल्डर से पैसे मांगना बच्चों की किड्नैपिंग, मार पीट सारे काले धन्दे बंद करके तुझे शेर से भार मिखवा दूगा मेरा बस चले तो तुझे दुनिया से उठाद इसलिए सोच ले चुप-चाप जेल जाएगा यह तेरा इंकाउंटर करवा तूँ तो इस इंस्पेक्टर की जिसकी ट्रांस्वर की तुमने जफारिश की थी मैंने उसे एसिस्टेंट कमिशनर का प्रमोशन दिया है तुमी ने तो कहा था कि वो तुमारा करीबी रिश्टदार है मारा खास रिश्टदार है तुमारा खास रिश्टदार है तुमारा खास रिश्टदार है अब इस शहर के किसी भी बिल्डर को संकर सेथ के आदिव से ड़ने की कोई जरूरत नहीं अगर कोई भी आपसे पैसे मांगे तो मुझे बताइए मैं समझा लोगा जेन भासकर, अगबर काना, सेद जुलफी, इकबाल पसीना, बापू, लंगड़ा और बेल कुमार करते क्या हो तुम लोग मैं आटर चलाता हूँ साथ तुम्हारे नाम और काम के बीच का कनेक्शन जानता हूँ मुझे पता है तुम सब शंकर सेथ के लिए काम करते हो मगर मेरी मानों तो उसका साथ छोड़ दो क्यूंकि जो भी उसके साथ काम करेगा उसके खिलाफ मुझे शूट ऑन साइट का ओडर मिला है आज के बाद तुम मैं से कोई भी किसी वारदात में पकड़ा गया यह उसके शामिल होने की खबर भी मिली तो तुम्हे श्रदान जली देने मां खुद आओंगा वेल्कम सर एनिटिं एल्स माम हाई हलो तुम्हारे जहरे पे बारा क्यों बजह है सोरी और थांक्स क्यों मैंने उस दिन तुम्हे इतना कुछ कह दिया और प्रिया की जान बचाने के लिए थांक्स अगर सच कहूं तो मुझे तुम्हे थांक्स कहना चाहिए तुम मुझे अपना फर्ज याद नहीं दिला ती तो असिस्टन कमिशनर की पोस्ट, पेपर और न्यूस चैनल में इंटर्व्यूस ये सब कैसे होता चाहिए लेकिन मुझे बहुत डर लग रहा है तुम अखेली इन सबसे लड़तो लोगे ना देखते हैं अगर को पखाला है जाओ में आप चाहिए आप चाहिए आप चाहिए मैनेजर सर होटेल का इंशॉरंस निकाला है हाँ है सर जाओ उटको जाओ क्वेए आप जए ल testim अबार्य। भाग क्युम्बे बड़ी साही बातरूम क्या गया रेस्टरॉंट चेंज हो गया थोड़ा रेनुवेशन का काम ज़ता है जो खाने का आड़न गया था उसका क्या होगा आपका जो खाना है वो पारसल हो जाएगा अब आराम से घर पे बैठे खाना है सर बिहार का मशूर गुंडा अब हमारे इलाके में सेटल हो गया है लेकिन अभी उसे गुंडगर्दी छोड़ी और वह अचार भी बन गया है वो शायद हमें धोका देने के लिए कर रहा होगा हमें उसे अरस्ट करना होगा मैं उसे भड़काऊंगा अगर घुसे में उसने आ जू विजलित करता है शर को हमारा केरम खिलना पसंद नहीं तो हम कुछ और खिलेंगे इंगी पिंकी पॉंकी क्यों सर ने हमारा नीबू तो नीचोड़ दिया लेकिन हमारे पास बैगन भी है अब हम बैंगन से खेलेंगे यह कोई खेलने वाला बैंगन नहीं है यह फटने वाला बॉम है मैंने यह खोडा और बॉम तब खरिदा था जब मैं बिहार से यहां चिन नहीं आया जब तक यह बॉम मेरे जेब में था तब तक सब ठीक था लेकिं तुमने सर का बैंगन बाहर निकलवा के ठीक नहीं किया जैसे पेरटा बैंगन फटा इस्पेक्टर ये भाई सब ऐसा कहकर क्यों गये सर इस बात के इन्विस्टिकेशन करनी होगी सर वो बैंगन का बम बना के आपका डम निकाल गया चलो चलते हैं उन्हें लगा कि ना बैंगन के बॉंब से टरूँगा निर्मला ममी सिंग मापा आगे माँ आप लोग कब आए कैसा दू कैसा है मेरा बिटा मैं ठीक हूं माँ आपको यहां का अट्रेस कैसे मिला सब लोग खुश हैं तुम्हारे प्रमोशन को लेकर लेकिन सिर्फ मैं ही चानता हूं यहां कितना खत्रा है अगर तुम्हें यहां अच्छा नहीं लगता तो ट्रासफर लेकर गाउं वापस आ जाओ बाभुजी यह क्या कहता है आप चाहत recalled कि आ चाहते आंगे तॉम्हारे यहां आने के लिए कारी लेकिन मैं तुम्हारे साथ किसी तरह की कोई जबरदस्ति नहीं करना चाहता था तुम्हें यहां देखकर मैं आज बहुत खुश हूँ मैं अच्छी तरह से जानता हूँ चाहे जो भी हो जाए तुम हर बुराई को खत्म करोगे अपना काम खत्म किये बगार तुम गाउं वापस नहीं आओगे माँ मुझझे एक कमिशनर के ऊफ़िस में कुछ काम है में थोड़ी देर में यह यहां क्या कर रही है ठीक है मामैज चता हूँ ठीक है भावी बाई अरे कहां जा रहा हो यह तुमारे कब से इंदुजार कर रही है और तुम होगी भाग जा रहा है इसे मैंने पहले कहीं देखा है, ये हमारे गाउं के उस रोशन जी की बेटी है ना? हाँ बेटे. अच्छा, ये हमारे यहां क्या करने आई है? ये पांचवी में पांचवी बार फेल हो गई, ये बतानी आई थी. जा मोरा है, आएगा क्या? ये ऐसा सोचा था, बिल्कुल बैसा ही हो रहा है. उसने कहा कि तुमने उसे यहां आने के लिए कहा, लेकिन तुमने उसे पहचानने से मना कर दिया. मैंने तो सिर्फ उसे तुमारा फोन नंबर दिया था, उसे एड्रेस कहां से मिला पता नहीं. अच्छा, तूने नंबर दिया था, तू पुलीस सेशना बेटा, तेरा नंबर मैं काड़ता हूँ. आज तो लगता है मेरा प्रोमोशन पका है या फिर डिमोशन, लाइफ में ट्विस्ट. तुमन सबको यहां क्यो लाए हो डाड़ी घर पर है? मैं सिंगम के घर गई थी, तब ये लोग मही थे, और ये डाड़ी से मिलना चाहते थे, अब ममी, मैंने मना कैसे करती, प्लीस आप डाड़ी को इनसे मिलने के लिए मना लीजिए, प्लीस ममी. ये लोग यहां क्या कर रहे हैं? बेरी बेज़ती करके मेरे घर पर आने की हिम्मत. लेकिन आप उनसे बात करने के लायक नहीं है. घुस्सा थूप दीजिए, बात तो कीजिए. कैसे हो, रोशन? ठीक हो, बैठो. हम आज ही गाउं से आये हैं. कावेयो को अपने घर में देखकर बहुत अच्छा लगा. सिंग्नम से मिलने आये थे, सोचा तुमसे भी मिलते चले, उस दिन खाम-खाम दोनों के बीच में बहस हो गई. आप वैसे ही हमारे गाउं इतने कम आते हो, उसमें भी आप से घुसा हो गए. पता नहीं मैं क्या कुछ क्या गया. मुझे बाफ कर देना अगर गलती से मैंने तुम्हारा दिल दुखाया हो तो. यकीन गरो, इतने दिनों बात देकर तुम्हें बहुत अच्छा लग रहा है. क्या तुम अपनी बड़ी बेटी लगों का बरताव कैसा होता है? चलते हैं. हम भी सिंगम के लिए एक लड़की ढूंड रहे हैं. अगर तुम्हारी नजर में हमारी हैसियत के हिसाब से कोई लड़की हो तो हमें जरूर बताना. आखिर उसकी भी तुशादी करनी है. अच्छा चलते हैं. गोपाल, इन्हें जरा छोग करा जाओ. इन्हें तुम्हारे और सिंगम के बारे में पता नहीं? नहीं डैदी. क्या हुआ? बात क्या है? मुझसे गलती हो गई. मैंने एक अच्छा आदमी को पैचानने में गलती कर दी. मैं अपनी नजरों में गेर गया. काव्या, तुम्हारी शादी अगर क जिसने मंदिर से पैसे का डबबा चुराया? बता, तुन्हें पैसे का डबबा क्यों चुराया? मैंने चुराया? मुझे जूट कुने वोले पसन नहीं. तो बता, तुम मंदिर क्यों गया था? सच सच बता. भगवान की बुजा करने. नाम क्या है ते देना अंथनी तुम्हें तो चर चाना चाहिए तब तू मंतिर क्यों गए इस पे ब्रेंक नहीं है को रोको इस तो नैनों से चोड़ता है मैंनों की चोड़ें से रोक रख सर्वने उपर जाने का वक्ता कैं सरकारी रुक्सान ट्यूब लाइट पूट गई एरे इस लैंपोस्ट की तो ट्यूब लाइट ही गई है लेकिन मेरा तो बल्द हुट गया सही का सर आए बैठी बोलिये मेरा नम सुमती है मैं आनंदगर में अकेली रहती हूँ मेरे पढ़ोस में कुछ गुंडे रहते हैं पिछले दो महिनों से वो मुझे बहुत तंग कर रहे हैं अब तक आपने कंप्लेंड क्यों नहीं कि इस शहर में मैं अकेली रहती हूँ पुलिस कंप्ल सुनी है सर इसलिए मैं यहाँ हूँ मैं अच्छे परिवार से हूँ सर अगर मुझे कुछ हो गया तो मेरे माबाप कही मोह दिखाने लायक नहीं रहेंगे आप कुछ कीजिए सर मुझे उन गुन्नों से बचान लीजिए इस एक बार मेरे साथ मेरे घर चलिए सर कहां रहती ह कुछ नहीं है मैं आपके साथ हूँ रवी सर यह केस मैं परसनली हैंडल कर रहा हूँ अगर मेरे कोई फोन जाय तो मेसेज ले रहा हूँ रवी यह ज़रूर कोई चाल है मुझे इसके घर तक पहुंचने में 20 मिनिट लगे तब तक इसने जो भी डीटेल्स दिये उन्हें व भाई मेसेज मिला है कि वो रास्ते में हैं हम तैयार है हाँ डाइड में ड्राइब कर रहा हूँ वो माइक्रोटेक में काम नहीं करती सर दीधी वहां देखो जीजू की गाड़ी पर वो लड़की कौन है पीछा करते हूं काहां गया सिगनल भी ना मैं आपका खबरी नारायन बत कर रहा हूं सर बोलो नारायन कैसे हो तुम सुमिती नाम की कोई भी लड़की वालमे की नगर में नहीं रहती और घर काफी सालों से बंद है ठीक है उससे कहना अगली बार जरूर आउंगा आज सुबह सुबह उस घर में कुछ तो गाड़ी में आये हैं कर रहे थी मूँ खोलती हो या या खाली कर दो यह काम कर सकेगी कैसे भी करके मनने वो इधर चाहिए जैसे ही वो नस्तीक आएगा अपने लोग उसे मार देंगे इस पर वो बचने ही पाएगा उमा फोस आ चुकिये सर उनसे काओ घर के पीछे की तरफ रहे मैं सिगनल दू तभी फायर करना समझे उमा सिंगा मारे हो बाई उमा तुम उस घर से थोड़ा दूर खड़ी रहना दिवार के पीछे या गाड़ी के पीछे चुप जाना हुर अरे ये चोरी तो चेंज हो गई गोली मारते होसे ओमा अंतर आगा और द respuesta खली कि में द हुआंने մेचर के उना देफ लुब रगा है कि भी अ वेचर क्वेचर मैं खिर खिफ्ह खंग पुझunda को युझेफ खिर है कि को लुब को जा इस लिए हमें नहीं पता अंदर कितने लोग है कितने लोग दिख रहे हैं सिर्फ एक अदमी कितनी दूरी पर है पाग से पंदर फीट ठीक है प्रेकन ओके सब्सक्राइब है हाई शेरनी रोकेट की स्पीड में कहा जा रही हो मुझे उस आदमी से मिलना है जो खोई हुई चीजों को ढूंड के निकालता है तुमारी कौन सी चीज खो गई है मेरा दिल खो गया है इसकी कंप्लेन लिखानी है दिल समझते क्या हो तुम अपने आपको मुझे देखने के बाद भी अवाइट करते हो कौन थी वो लड़की जिससे तुम अपनी गारी में घुमा रहे थे कल देखा था तुम्हें किसी लड़की के साथ बैठा हूँ यह देखकर तुमने मेरा पीछा भी किया था मैं एक सिगनल मुझरिम को गिरफतार किया और उस पे तुमन वांटेट रियक्शन दे रही हो मजुंदर सरी बागल हो तुम मैं किसी मुझरिम को पकड़ने गया था और तुम मुझे फॉलो कर रही थी मैं जा रहा था वो जगह खतरनाक थी वहाद तुम्हें कुछ हो जाता तो इसलिए म लिकिन मेरी बहन ने मेरे दिमाग का भेजा फ्राइब कर दिया आखर बहन है तो तुम्हारी मुझे चुना बन करो अब तुम्हें नहीं सकती क्या तुम्हें नहीं चूंगी तो और किसे चूंगी तुम्हारे डाड़ी भले मान गया हो पर पुलीस स्टेशन में रुमांस यहां कौन है देखने वाला इस रूम में कैमरे लगे हैं कमिशनर साब हमारे बीच जो भी चल रहा हो सब देख रहा है अरे काविया सुनो तो एक्ससाइस क्यूं नहीं करते हो तुम्हारा एक्सक्योस भी अपने खोय हुए दिल की कंप्लेंट लिखवा दी अंदर ज़रा फोटो वटो हो दिल की तो दे देना साब उसे ढूंड के दे देंगे वापस अच्छा पर मेरा दिल तो साब नहीं चुरा है रवी हॉस्पिटल में मनोहर को होश आ गया है उसने गुना कबूल कर लिया है और वो स्टेटमेंट देने को तयार है हम दोनों आज राथ कासी को पता ना चले सर अभी उसकी कंडिशन कैसे है अभी स्टेबल है लेकिन हालाद भी गड़ सकते हैं बी रेड़ी भाई मनोहर अपने खिलाव स्टेटमेंट दे रहो है उस पे तो मनने बहुत भरोसा था वो तो मुझे अपना भाई मानता था भाई वो तो सिर्फ भाई जैसा मानता था पर आपका आसरी भाई मया हूं भाई मया भी जंदा हूं थारे चहरे पर इतना टेंचन में देखना स आज तो उसका गेम बचके रहेगा मरे हुए को मारने आया है तू ये तो बारा घंटे पहले ही अमराज के साथ निकल गया ये नाइन मिलिमेटर कैलिबर गन है इसमें थ्री में की बुलेट होती है इस पर मैंने चार गोलियां चलाई पर तीसरी गोली लगते इसकी मौत हो गई इस हॉस्पिटल में ऐसे कितने लोग हैं जो तुमारी मदद करेंगे गिनकर तीन या चार बाकी सब के सब पुलीस के साथ हैं तूने मुझे मारने के लिए लड़की का इस्तमाल किया और तुछे मारने के लिए मैंने लाश का तू तो मेरे जाल में पूरी तरह अजिया रहे अरे वार रवी तुने एट्टी सफाई से कैसे किया सर पुलिस जॉइन करने से पहले मैं भी एक गुंडा ही था अच्छा तेरे भाई का फोन है देख सिंगम बोलो मारे भाई को कुछ न करना मैं उसको बोलता हूं वह सरेंडर कर देगा तू चाता है यह जेल जाकर जेल का सड़ाओवा खाना का जेल उन लोगों के लिए जिनसे घलती से कुछ गलात हो जाकर ना ना मारी बात मान इसे छोड़ सेल्फ डिफेंस में जग्गा पर गोलियां चला कर मार दिया देख उसे पार्ना बत वो बाल बच्चे वाला है उसने जिन्हें मारा था वो भी बाल बच्चे वाले थे आपको चोड़ तो नहीं आई अहाँ हो अहाँ हो अहाँ अधी कौन गुस्के हैं हमारे घर में है यह जाके पैटरल ने किया गाड़ी घुमालो बसक्त नगरी चलो अच बहुत डाल रहे है पैटरल डाल रहे हैं काव्या कव्या कव्या गवराओ मत सिंगा मुझे बचालो सुनो क्या अंदर कोई गाड़ी है लाइटर होगा उसे किसी पेपर पर आग लगाओ चल्दी करो कव्या करो किसा किसा घुराओ घुरे चली चल्दी करो काव्या कप्राओमत में आरो लग लोग लग लोग जलिको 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 काव्या काव्या, काव्या, काव्या मेरी तरफ देखो काव्या आँके खोलो, कुछ नहीं होगा असमें काव्या मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा वह यांबूलन्स बुलाओ कौन सा डॉक्टर ड्यूटी पर है डॉक्टर, बॉलेट सीदर चेस के अंदर गई काव्या को कुछ नहीं होना चाहिए एक्सक्यूज में, इनका केस कावी क्रिटिकल है खोन कावी बहच चुका है, हम इमेजेटली ऑपरेशन करना होगा सिंगम, उन्होंने मेरी बेटी पर ही नहीं वहारी होने वाली पत्नी पर आमला किया उन्हें छोड़ना बत, खत्म कर दो सबको हाँ, हलो रवी, कहा है तो? किसका फोन है, रस्ते पर पड़ा मिला कहां से मिला? जोती नगर, ना, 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 जोती नगर नहीं, जाय नगर से मिला ना, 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 शाय जवान नगर के आसपास कहीं मिला किदर-किदर जाके ढूंडेगा, तुँ फोन की फिगर छोड़, फोन वाले को ढूंड एड्रेस में तन्य बताता हूँ, तेरे दोस्त रवी की पाटी, कादी नगर सिकनल के पास मिलेजी आम्योलंस पुलाओ मैं एक एक करके थारे सारे दोस्त और परिवार का दियर्ट करने वाला हूँ, तन्य जिंदा रखोंगा उन सब कि लास्ते जमा करने के लिए वो ऐसा क्यों कर रहा है सर, मजुमदार तुम का हो जाओ, और मेरी परिवार पर ध्यान रखना, बाबजे से कहना दुकान पर ना जाए, मैं डीसीपी से बात करूँगा, सिकरेटी का इंतजाम हो जाएगा, येस सर, सारे कॉंस्टिबल बाहर जाओ, किसी को अंगर आनने न मैं तसवर आ रहे हैं, मिस्टर सिंगम, तुम एंटी किड्नापिंग फोस के चीफ हो, तुम आज कल कर के रहे हो, हम किड्नापिंग को रोक रहे हैं सर, तुमने किस किस को रोका, हम उस मुझरिम को रोक रहे हैं, जिसने पचपन किड्नापिंग किये, तुमें पता है कि कल् तो फिर तुमने उसे गिरफतार क्यों नहीं किया? किसी भी केस में उसका डिरेक्ट हाथ नहीं है सर। अगर शक्क की बिनाह पर उसे गिरफतार किया तो वो छूड जाएगा। उस जैसे कसूरवार जेल से छूड जाते हैं और बेगुना जेल में सडते रहते हैं। मुझे ओडर दीजे मैं बीच चौरायों से गोली मार दूँगा। मुझे पता है वो रियल एस्टेट के बिजनेस में है और बिल्डरों को धमकी दे कर पैसा लेता है। लेकिन किटनापिंग। वो सब की नजोरों से छुपकर किटनापिंग के काम करता है। रवी। सॉरी सार, बंडर है। इन फाइलों में उसकी सारी हिस्ट्री है सर। शंकर सेटिस में से हर केस में इंवाल्वड है। लिकिन हमारे पास सबूत नहीं है। तो हम क्या करें। एंकाउंटर सर। क्या मतला भे तुम्हारे। मेरी वज़े से उसके धंदे बंद गुए हैं सर। लेकिन अब वक्त आगे रहे। इससे पहले की देर हो जाए, हमें उसे खत्म कर देना चाहिए। एक पुलिस ओफीसर की तरह बात करो। इमोशनल होने से कुछ नहीं होगा सिंगम, पहले सबूद इकठा करो। जब ऐसे लोग पुलिस फोर्स में हैं, तो एविडेंस कैसा इकठा करो। अपना सेलफोन दीजिए सर। सिंगम, तुम्हें इसका सेलफोन क्यों चाहिए। सर, इनका फोन ही मेरा सबूद है, फोन देने के लिए कही है। राजियंद्र, सर। ये लिखिया सर, इसने शंकर सेट को आखरी कॉल किया था, और इसकी वज़े से शंकर सेट ने हमारी सारी बाते सुन लिए। सर, अभी कुछ दिर पहले ही उनका फोन आया था, शायद वर्ती से लगया होगा। ये रहे इनके पिछले तीन महिनों के मोबाइल फोन रेकॉर्ड, दिन में 20 से 30 बार शंकर सेट को ऐसा ही फोन लग जाता है। अगर ये आत्मी अपना मुह खोलते हैं तो सारे सबूत मिल जाएंगे। टेक हम अंडर ये कास्टिडी। सर। प्लीज सब लोग बाहर जा। सर। ये सारे सबूतों की फाइल है। और ये है तुम्हारा सेल फोन। ये सब लो और चले जा। फिर तुम्हारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ेगा। लेकिन अगर आज मैने तुम्हारे साथ कोई सक्ती की तो वो हमारी डिपार्टमेंट के लिए शर्म की बात होगी। तुम्हें भी तुम्हारी पोस्ट आसानी से नहीं मिली होगी। यहां तक पहुँचने के लिए तुमने भी मुश्किलों का सामना किया होगा। लेकिन आज तुम बिना यूनिफॉर्म केस इस कस्टडी रूम में बैठे हो। तुम्हारे परिवार वाले जानेंगे तो क्या सोचेंगे। अकबारों में खबरे चपेंगी, टीवी पर न्यूज आएगी। तुम शंकर सेट के लिए काम करते हो तो अच्छा लगेगा। तुम्हारे परिवार वाले तो शर्म से मर जाएंगे। अगर उसने तुम्हारी बीटी को किड्नाप किया होता तो उसकी मदद करते तुम। तब तुम अपनी पिस्टॉल निकालकर उसे गोली नहीं मार देते। जो हराम का पैसा कमाते हैं उन्हें सुक नहीं मिलता। सिरु ठाके नहीं जी पाते। शंकर सेट के साथ जो भी करना है मैं कर लूँगा। तुम चले जाओ। मुझे माफ कर दो सिंखा। मेरा भी एक परिवार है, मेरे भी दो बच्चे। मैं मजबूर था। मैंने उसके टैपर की मदद की सिरु पैसे कमाने के लिए। मुझे कद दो मैं नहीं सार। प्लीज, आइवांट डू सम्थिंग। मैं कुछ कर रहा चाहता हूँ। सिर्फ एक जूट बोली है। शंकर सेट ने मेरी बेटी को किटनाप किया। मं कहना क्या चाहते हो। इनकी बेटी को लोटाने के वह 45 लाक मांग रहा है सर। सुभह से चार बार फोन कर चुका है। अलो। इंस्पेक्टर राजदर की बेटी को तुमने किटनाप किया है। जब आप दो चुप किवाए। मैंने उसके छोरी को किटनाप नहीं किया है। मतलब भागी की किटनापिक तुम नहीं किया। अब तक सिर्फ बचपन बच्चे किटनायात किया है। और सारे पैसे थारे पार्टी में तो डोनेट किये। और फोस्टर भी तो छपाए। उड़गा क्या बहुत नहीं किये। थारी भाण्टी के भुकरदों कैश भी तो करवाई। अन्ने के लागे पैसा बेड़े लागे। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे साथ ऐसे बात करने की। अच्छा इसे तो बात कर रहा हूँ और कौन सा तरीका होता है। लाइन पे रहो। शैंकर लाइन पे है। आप क्या करना है मैं बताओंगा। उसे अरेस्ट करो और 24 घंटे के अंदर अंदर मेरे सामने पेश करो। इसके लिए तुम्हें जितने लोगों की जोरत पड़ेगी इस्तिमाल करो मैं परमिशन दोगा। अरे नहीं कहें बात कर रहे हैं से अरे रुक जा। अब मैं तुझे बताता हूं कि सीम के साथ कैसे बात करनी चाहिए। मारी बात तो सुख। अब और रख। है बंतरी के बंचे। सौच। हलो। हलो। छोरी को तो तूड़े मचा लिया पर तू मुझे कैसे मचेगा। मंतरी के साथ मिलकर मणने माणना चाहता है। कड़ दस बजे। होम मिनिस्टर की बेटी को किड़ना आप करूँगा। क्या बोला। ठारे में तम है तो रोक। क्या परिवार हमारी व्याइबे सेक्योरिटी में अधिक फूलिंगास। एचोरे, मत सुचड़ा के मैं उल्लू बढा रहा हूं। तस बजे नहीं के छोड़ी किड़ना है कोई नहीं। अन्य क्या लागे। आरे पुलिस फॉर्च के रहते हैं, मैं उस छोरी ने किड़ना है पड़ी कर सकता। वो बागल हो चुका है। सारे मिनिस्टर्स के खर पर सिक्योरिटी टाइग कर दो। कम आन, क्विक, टेक आप पॉजिशिएंस। तुने इस संकर के तीसरी आग खुलवा दी। एए, छोरी हो गई किड़नाप। तु तामिलनाडू चीफ मिनिस्टर के घर में बैठाये ना, और मैंने यहां करनाट का चीफ मिनिस्टर की बेटी को किड़नाप कर लिया। मैंने उस लडगी को किड़नाप किया जो चन्नेई वे इंगीनी रिंग परती हैं। अब खाण दे जो खाणना है। अब मारी बात थार से सुच। मन्ने पांडी चरी जाना है, और मन्ने रास्ते में कोई रुकावड पसंद नहीं। मन्ने पुलिस की गाड़िया आमारी कार के आंके पीछे चाहिए। पांडी चरी पहुंचते ही मन्ने एक बोर्ट चाहिए। और ये छोरी मारे साथ रहेगी जब तक मैं हांग कॉम नहीं पहुंच जाता। कोई भी चलाकी की तो छोरी गई जान से, फिर कटोरा लेके गुपना। और अगर इस चोरीने कुछ हो गया तो मन्ने ना कहना दंगे हो जाएंगे समझे। छोड़ दो मुझे। मारो और उनके साथ आगे पिटो। मैं करनाटा का डी जी पी बोल रहा हूं। करनाटा का कमिशनर बोल रहा हूं। शंकर सेट के साथ रहो लेकिन कोई आक्शन मत लेना। ओके सर। सिंगम आपका पीछा कर रहा है भाई। रह सिंगम, मारी कटी का पीछा करना छोड़ दे। गाड़ी राइट में ले लो। पॉंडीचरी कंट्रोल रूम ओवर। सिंगम, क्या पोजिशन है। सिंगम, क्या पोजिशन है। मैं उसे रोड़ पर फॉलो तो नहीं कर पाया। इसलिए मैं हेलिकॉप्टर से पॉंडी चरी जा रहा हूं। वो जिस रास्ते से जा रहा है उस रास्ते पर एक स्पीड ब्रेकर पढ़ता है। हम वहाँ पर एक ट्रैप रखेंगे। जैसे ही उसकी गाड़ी वहां से जाएगी, हमें ग्रिल खोलकर उसकी गाड़ी को पंचर कर देंगे। और हमारे लोग उसे शूट करने के लिए तैयार है। अगर उस लग्की को कुछ हो गया तो जब तक वो बोट में नहीं बैठता वो लड़की को वापस नहीं बेजेगा। इसमें थोड़ा रिस्क तो है लेकिन हम लड़की को बचा लेंगे सर। सारे ब्रिज कमांडर उसकी कंट्रोल में है। सर। सर मान लीजिए अगर वो गाड़ी से होत रही नहीं तो एक मिनिट सब्सक्राइब हाँ अलो दीदी को अपसे बात करनी है हाँ हलो कुछ गाड़ी होनी चाहिए अब मैं बिलकुल ठीक हूँ मेरी फिकर मत करना एक बीवी को अपनी पती की बात माननी चाहिए पर मैंने नहीं मानी क्या कह रही हो तुम इसलिए ये सब हो गया अगर तुमारे कहे मुताबिक मैं गाड़ी लेफ्ट में लेती तो शायद ये सब नहीं होता सिंगम नहीं मुझे माफ कर दो खावे ऐसा कुछ नहीं है तुम बस अपना खयाल रखो तुम भी कारते क्या पूछ रहते तुम अगर वो गाड़ी में नहीं हुआ तो मैं तो ये पूछ रहता कि अगर वो गाड़ी से नहीं उत्रा तो गाड़ी से नहीं निकला तो पर अगर वो उस गाड़ी में हुआ ही नहीं तो, वो गाड़ी में घुमे का ही क्योगा? इसके मुबाईल भी फोन लगाओ सार, आपरेटर आपकिल में बोल रही है अरे, आपरेटर आपकार भी को भी में कैसे बात कर सकती है। वो को फॉरी नाट ही से हुआ है? सामधर मोबाइल कंपणी को फोन करो उसके नंबर को ट्रेस करो सर गुड मॉनिंग एरसल सर नंबर से पता चला है कि वो आंदर प्रिदेश में कहीं है आदे गिंडे पहले वो चेन्ने में था अब वो वहां से निकल चुका है सर वो गया कैसे लेकिन सर वो उस रासे से नहीं जा सकता हट जगा पुलिस तेनाथ है मैं उससे बात करता हूं वोइस ट्रैक ओन करो यह सर अलो देखो मैंने तुम्हारा पीछा नहीं किया लड़की को कुछ नहीं होना चाहिए तुब एक कुछ नहीं बोड़ सकता है वो इस ट्रैक को स्प्रिट करके सुना ना प्ले कि अब वारे वो चैन्य करता है चाल पॉर्ड राक वो इस वक्त ट्रीन में है सर एक बात तो पक्की है उसने ट्रेन स्टेशन से नहीं पकड़ी खाबर मिली है कि गोवाहटी एक्सप्रेस बीच में रोकी गई थी वो ज़रूर उसी ट्रेन में अंध्रा पूलीस को अलर्ट करो उनसे कहो ट्रेन में चड़े और तलाश करें चाप्टन स्काउप्टें को कर अंदर बैठे आदियों को गिरफ्तार करें लड़की की सेफ्टी के लिए गाड़ी को बिना रुकावट जाने दो यहीं अच्छा होगा लड़की और शंकर सेट्ची फोटो आंदर पूलीस को मेल करूं क्या यह नेलॉर कंट्रोल रूम है ट्रेन को हाटे एक्स्प्रेस चल्दी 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 अनर जाओ उन्हें डूनडो गैप्टन यहीं गोट्रेन होगे इसी को फॉलो करना हो किसके साथ ही है सर सर क्या है आप लज्च में कह लेंगे सर नेलोर स्टेशन पर लज्च दिये जाएगा नहीं चाहिए थैंक्यो सर यह देखिए सर यह तेन कभी भी पहुंशती होगी सर्थ हमें जल्दी कर दारिया हर्या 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 पूरा करना तक टेंशन में आ गया है कब दिखतार करना है सर फिलाल हमें उस पर सिर्थ मैंजर रखना है वो कहां जाना चाहता है यह जाना है हमें यहां से नेलो कितना दूर है यहां से 8 किलो मेटर और यह यह चेन खिचके कट्टी को किसने रोका जैन चल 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 जल जल चल जदी चल सबने अपने घ्र खाली कर दिया क्या यह तो अपने लोगों रुको यह गोरत पूर गाओं भी शंका सेट की कंट्रोल में है नमस्कार भाई नमस्कार आप थोड़ी देर यहीं रुख जाएए भाई अभी आप बोर्ट से गए तो गोस गार्ड आपको पकड़ लेंगे रात के अंधिरे में निकलेंगे तो आसानी सहां कौंग कहुंच जाएंगे यहां से बाहर निकलने का कोई रास्ता समंदर पास ही मैं है यह अपना इलाका है भाई आप फिकर मत करो पॉंडी चरी जाने का प्लान कैंसल नहीं करेगा मुझे फिकर सिर्फ लड़की की है तुम दोनों यहीं रुखो हम तीनों जाकर आते हैं हम भी साथ आएंगे सर बिल्कुल नहीं अगर हम फस गये तो तुम हमारी मदद कर सकते हों यहां पर सेलफोन का सिगनल भी नहीं है जब मुझे तुम्हें उन ट्यूब लाइट्स को शूट करूँगा जैसे शूट करो तुम दोनों आ जाना अब हुम सर पर कफन बांद कर निकले हैं या खुद मरेंगे या उन्हें मार देंगे चाहे कुछ भी हो जाए कोई फायर नहीं करेगा हमें समाल के रहा हुआ है एको से कॉन है हुआ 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 है व कर दो दो कर दो दो तेरी बोर्पुका गला भरक्या है हो करें अथ होजसर Thousand कार दृष्देवां सामने जीतरे छुब है कि शुपरता क्या है सामने आके बाहर कर है कि खाक्की वर्दी गोड़ियां खतम हो गई के आ बाहर के सोच रहा है खुद को सेर बोलता है रुक्षचुद्र कितना फिल्मे खुप रहा है दर गया मैं सची में दर गया चात्तू वापस शुप जा आ गया तो छोड़ी ने कोड़ी मार दूगा तूने क्या मुझे खुद की तरह समझ के रखा है इसके साथ मेरा रिष्टा ही कह जो मैं इसे कि अधान की जरूरत नहीं है तुम्हें कुछ नहीं हो गया तुम्हें बचाने के लिए मुझे तुम्हें गोली मारने पड़ी क्या होँआ सार इसे गोली लग गई है जल्दी से हॉस्पिटल में एड्मिंटो किसी भी ट्रेन को रोको किसी हॉस्पिटल पहुँचाओ जल् सर ट्रेन आती होगी हॉस्पिटल हॉस्पिटल और यह पिस्टॉल बोल अब तेरा क्या करो जिन्दगी भर जेल में सढना पसंद करेगा या सिधे ऊपर जाना तू हमें चासा देके हॉंग कॉंग भागना चाहता था हमें गुम्राह करके देश छोड़ना चाहता था शाना समझता है अपने अपको निकाल दीना तेरी हेल वो तो बज जाएगी लेकिन सोच नेरा क्या होगा देख तेरे आगे पीछे घूमने वाले कुट्तों को तो मैं खत्म कर चुका हूँ पर तुझे मैं छोड़ दूँगा इसी हालत मैं छोड़ दूँगा क्या मिला तुझे इस सब करके अब अब अपने शेहर लोटने की हि पहले से ही तड़ी पान है बहुत चिलाता था ना चन्नाए मेरा है चन्नाए मेरा है अब चन्नाए का पानी भी नसीब नहीं होगा तेरी हुकुमत खत्पूई मैं जानता था तू पीछे से वार करेगा कभी नहीं सुद्रेगा सोचा तुझ में थोड़ी शर्म बाकी होगी तुझे जेल में डाल दूँ पर तू तो जीने के लाइक है इन अगर मैंने तुझे जेल में डाल भी दिया ना तो तू वहाँ भी तेरी गंदगी पहलाएगा तुझ जैसे दीमा को कुछला नहीं तो सारा समाज घोगला हो जाएगा मैंने तुछ से पहले ही कहा था मेरी हटेगी ना तो सब की भटेगी तूने मेरी बात नहीं मानी भलत इंसान से पंगा ले वोह। ह्ज़ जोग झाल